नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देख रहे होंगे कि जो ये क्लासें आपकी ली जा रही हैं ये आपकी UPSC और स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। और आप सभी देख रहे हैं कि हम लोग बहुत ही विस्तार से चर्चा कर रहे हैं। और अगर आप लोगों को विस्तार से पढ़ना है तो आप लोग NCERT जरूर पढ़िएगा, ठीक है। और देखिए, जब स्टेट PCS कहा जाता है तो उसमें आप देखते होंगे कि सिविल सर्विस की तरह आपके राज्यों में भी स्टेट PCS का एग्जाम होता है। और आप देखेंगे कि उसमें भी प्रीलिम्स होता है और मुख्य परीक्षा होती है आपकी। और आप देखिए प्रीलिम्स में भी और मुख्य परीक्षा में भी ये क्लासें आप लोगों को फ़ायदा देंगी। और दूसरी बात, आप में से कई लोगों का ये सवाल रहता है कि या ये क्लासें क्या उन लोगों को भी देखना चाहिए जो किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं, फिर चाहे वो केंद्र स्तर का हो या राज्य स्तर का हो। तो देखिए, आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर उसमें आपके इतिहास से क्वेश्चंस आते हैं तो ये क्लासें आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली हैं। और आप लोग एक और काम करिएगा, आप अपने एग्जाम के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लीजिएगा, तब और आपको क्लियर हो मालूम चल जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। दूसरी बात आप लोग एक और याद रखिएगा, अभी तक हम लोगों ने आपका प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत पर बात कर चुके हैं। हम लोग एक एक टॉपिक पर एक एक चैप्टर को हम लोगों ने कवर किया हुआ है। अब हम लोग आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ रहे थे और इसमें लास्ट क्लास में हम लोगों ने स्वतंत्रता आंदोलन में जो विभिन्न दलों की भूमिका रही है उस पर विस्तार से चर्चा की हुई थी। आज की इस क्लास में हम लोग आधुनिक भारत में जो चर्चित व्यक्ति रहे हैं उन पर बात करनी है। चाहे आप देखिए कि आपके Bal Gangadhar Tilak साहब हों या आप देखिए गांधी साहब हों, आप समझ रहे हैं, और आप देखिए चाहे आपके फिर उसके बाद चाहे आपके कौन Jawaharlal Nehru साहब हों, या आप देखते नेताजी Subhash Chandra Bose साहब हों, या Sardar Vallabhbhai Patel साहब हों, या आप देखिए कि अब्दुल Abul Kalam Azad हों, या फिर आप देखिए कायदे आजम Muhammad Ali Jinnah, जिन्हें आप देखते हैं कि देश के बंटवारे के लिए जिम्मेदार ठहराया जाता है, वो हों, या फिर पंजाब केसरी लाल Lala Lajpat Rai साहब हों, या शहीद भगत सिंह हों, Swami Vivekananda हों, और Dadabhai Naoroji हों, Gopal Krishna Gokhale हों, सर सैयद अहमद खान हों, स्वामी Dayanand Saraswati हों, Rabindranath Tagore हों, भीमराव अंबेडकर हों। और इनसे आप देखते होंगे कि आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस भी पूछ लेता है। तो आज की इस क्लास में हम लोग इन सभी लोगों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे।
और देखिए एक सेपरेट आपकी प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है जिसका नाम रखा गया है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो सभी आप देखिए प्रीलिम्स का जो सिलेबस है, चाहे इतिहास का हो, चाहे भूगोल का हो, या आप देखिए संविधान हो, अर्थव्यवस्था हो या विज्ञान हो, सभी क्लासें आपको क्रम से यहाँ मिल जाएंगी चैप्टर बाई चैप्टर। तो वहाँ जाकर आप लोग देख सकते हैं। चलिए सबसे पहले हम लोग Bal Gangadhar Tilak के बारे में जानते हैं। इन्हें आप लोग लोकमान्य Bal Gangadhar Tilak के नाम से भी जानते हैं। इनका जन्म आप देखें 23 जुलाई 1856 में होता है और 1 अगस्त 1920 में इनकी डेथ हो जाती है। क्या हो जाती है? डेथ हो जाती है। Bal Gangadhar Tilak का जन्म कहाँ होता है? ये आप देखेंगे कि महाराष्ट्र में होता है, कोंकण प्रदेश में होता है, रत्नागिरी के चिक्कन गांव में हुआ था इनका जन्म, Bal Gangadhar Tilak साहब का 23 जुलाई 1856 में हुआ था रत्नागिरी में। ठीक है, इनके पिता गंगाधर रामचंद्र तिलक एक घनिष्ठ धर्मनिष्ठ ब्राह्मण थे, ब्राह्मण जाति से इनका संबंध था। अठारह सौ उन्यासी में उन्होंने बीए और कानून की परीक्षा उत्तीर्ण की और तिलक ने प्रारंभ से ही जनता की सेवा का व्रत धारण कर लिया, यानी कि एक तरह से अपना उद्देश्य ही बना लिया। परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद उन्होंने अपनी सेवाएं पूर्ण रूप से एक शिक्षण संस्था का के निर्माण को दे दी और सन 1880 में न्यू इंग्लिश स्कूल और कुछ साल बाद फार फार्गुसन कॉलेज की इन्होंने स्थापना की। तो ये भी याद रखिएगा, इससे जुड़े हुए थे इन संस्थाओं से। और वे हिंदुस्तान के एक प्रमुख नेता, समाज सुधारक और स्वतंत्रता सेनानी थे और भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के पहले लोकप्रिय नेता थे और उन्होंने सबसे पहले ब्रिटिश राज के दौरान पूर्ण स्वराज की मांग उठाई थी। एक क्वेश्चन भी कई बार आप देखते हैं कि वनडे एग्जाम में भी पूछ लेता है कि सबसे पहले पूर्ण स्वराज की मांग किसने उठाई थी, तो याद रखिए Bal Gangadhar Tilak साहब ने। तिलक का यह कथन स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा बहुत ही प्रसिद्ध हुआ। और एक कथन भी आप देखिए कई बार एग्जाम में पूछ लेता है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, किसका था? Bal Gangadhar Tilak का। लोग इन्हें आदर से लोकमान्य नाम से पुकारते थे। उन्हें हिंदू राष्ट्रवाद के का पिता भी कहा जाता था। अगर आपसे पूछे कि हिंदू राष्ट्रवाद का पिता किसे कहा जाता था, तो आप देखिए कि कौन थे आपके? Bal Gangadhar Tilak साहब को कहा जाता था। और लोकमान्य तिलक ने जन जागृति जनजागृति कार्यक्रम का कार्यक्रम पूरा करने के लिए महाराष्ट्र में गणेश उत्सव और शिवाजी उत्सव मनाना आरंभ किया। और इसीलिए आप देखिए कि जो देश के बंटवारे में या मुस्लिमों के अलग होने में जो बात होती है ना, उसको इसी इन्हीं बातों को लेकर आलोचना भी की जाती है कि इन्होंने हिंदुओं के लिए, हिंदुओं की तरफ इनका झुकाव हो गया था और इसीलिए मुस्लिम इनसे अलग होने लगे थे।
उन्होंने इन त्योहारों के माध्यम से जनता में देश प्रेम और अंग्रेजों के अन्याय के विरुद्ध संघर्ष का साहस भरा और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नरम दल के लिए तिलक के विचार जरा ज्यादा ही उग्र थे। नरम दल के लोग छोटे सुधारों के लिए सरकार के पास वफादार प्रतिनिधि मंडल भेजने में विश्वास रखते थे, यानी कि अपना प्रार्थना पत्र लिख दिया, हाथ जोड़ लिए, अपना शिष्टमंडल एक प्रतिनिधि मंडल भेज दिया उनके पास, अंग्रेजों के पास। लेकिन Lala Lajpat Rai हों, Bal Gangadhar Tilak हों, ये लोग इसमें भरोसा ही नहीं करते थे। तिलक का लक्ष्य स्वराज था और छोटे मोटे सुधार नहीं। उन्होंने कांग्रेस को अपने उग्र विचारों को स्वीकार करने के लिए राजी करने का प्रयास भी किया और इस मामले पर सन 1907 में कांग्रेस सूरत अधिवेशन में नरम दल के साथ उनका संघर्ष भी हुआ था। और राष्ट्रवादी शक्तियों में फूट का लाभ उठाकर सरकार ने तिलक पर राजद्रोह और आतंकवाद फैलाने का आरोप लगाकर उन्हें छह माह के कारावास की सजा भी दी थी और मांडले बर्मा भी निर्वासित किया था। यहाँ एक बात और आप लोगों की समझ में आ गया होगा। देखिए, अगर आप लोग वर्तमान में सरकार से सवाल पूछ रहे हैं, आप लोग जिस समय रह रहे हैं और उस समय अगर सरकार आपको देशद्रोही कहती है, राजद्रोही कहती है, आतंकवादी कहती है, कुछ भी शब्द कहती है, उस पर आपको ध्यान में नहीं देना चाहिए। आपको इतिहास में आने वाले समय में जो इतिहास लिखा जाएगा उस हिसाब से अपने कर्म करना चाहिए। आप सोचिए, Bal Gangadhar Tilak को भी तो कहा जा रहा है देशद्रोही कहा जा रहा है, राजद्रोही कहा जा रहा है, आतंकवादी कहा जा रहा है, फिर भी आप देखिए अपना काम कर रहे हैं और आज आप देखिए कि हम लोग उनकी पूजा कर रहे हैं। और उस समय दे, देशभक्त जिन्हें कहा जाता था उनको आज आप देखिए हम लोग पूछते भी नहीं हैं। सिंधिया को देख लीजिए आप लोग, आज भी आप देखिए स्पेशल इतिहास की बुक उठाकर आप लोग देखते होंगे तो साफ सब साफ शब्दों में वहां लिख दिया गया कि देशद्रोही था सिंधिया। तो आप समझ सकते हैं ये हाल है। और भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को भी आप जानते हैं कि किन किन नामों से नवाजा गया, लेकिन इतिहास अभी जो लिखा गया है उस हिसाब से हम लोग उन्हें क्या कहते हैं, महान देशभक्त कहते हैं। और देखिए, जब इतिहास आने वाले समय में लिखा जाएगा ना, तो उस समय हमारी इतनी पहुंच नहीं होगी कि अगर हम गलत होंगे तो गलत ही लिखा जाएगा वहाँ। मांडले जेल में तिलक ने अपनी महान कृति भगवत गीता रहस्य का लेखन शुरू किया था, जो हिंदुओं की, की सबसे पवित्र पुस्तक का मूल टीका है। ये भी आप लोग याद रखिए, कई बार पूछ लेता है, भगवत गीता रहस्य किसने लिखा था? Bal Gangadhar Tilak ने। और तिलक ने मराठी में मराठा दर्पण और केसरी नाम के दो दैनिक समाचार पत्र शुरू किए थे, जो जनता में काफी लोकप्रिय हुई हुए थे। मराठा दर्पण और केसरी, ये आप देखें समाचार पत्र किससे जुड़े हुए थे? Bal Gangadhar Tilak से। और जिसमें तिलक ने अंग्रेजी शासन की क्रूरता और भारतीय संस्कृति के प्रति भावना की बहुत आलोचना भी की थी। उन्होंने ब्रिटिश सरकार को भारतीयों को तुरंत पूर्ण स्वराज देने की मांग की और जिसके फलस्वरूप और केसरी में छपने वाले उनके लेखों की वजह से उन्हें कई बार, एक बार नहीं कई बार जेल भेजा गया। और तिलक अपने क्रांतिकारी विचारों के लिए भी जाने जाते थे। और प्रथम विश्व युद्ध के ठीक पहले सन 1914 में रिहा होने पर वह पुनः राजनीति में कूद पड़े और इंडियन होम रूल लीग की स्थापना की उन्होंने। सन 1916 में वह फिर से कांग्रेस में शामिल हो गए और हिंदुओं और मुसलमानों के बीच हुए ऐतिहासिक लखनऊ समझौते पर हस्ताक्षर किए, जो उनके एवं पाक, उनके एवं पाकिस्तान के भावी संस्थापक Muhammad Ali Jinnah के बीच हुआ था। इंडियन होम रूल लीग के अध्यक्ष के रूप में तिलक ने सन 1918 में इंग्लैंड भी गए और तिलक पहले व्यक्ति थे जिन्होंने कहा था कि भारतीयों को विदेशी शासन के साथ सहयोगी सहयोग नहीं करना चाहिए और इस बात से वह बराबर इनकार करते रहे कि उन्होंने हिंसा के प्रयोग को उकसाया। और ऐसे भारत के वीर स्वतंत्रता सेनानी की डेथ 1 अगस्त 1920 को मुंबई में हो गई थी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इनके बारे में। और आप सभी जानते हैं कि 1 अगस्त को हो गई और इसी दिन आप देखिए असहयोग आंदोलन चलाया गया था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और कांग्रेस से जुड़े रहे हैं लेकिन गरम दल के थे, समझ रहे हैं आप लोग, तो ये भी याद रखिएगा। आगे चलते हैं हम लोग, अब बापू की बात करते हैं, महात्मा गांधी की बात करते हैं। और आप देखिए कि वो तो अहिंसा की बात करते थे और नरम दिल के एक तरह से थे वो। 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को इनका जन्म होता है, 30 जनवरी 1948 को इनकी डेथ हो जाती है, इनकी हत्या कर दी गई थी नाथूराम गोडसे के द्वारा। ये दो डेटें जरूर याद रखिएगा, वनडे एग्जाम में SSC Bank Railway की तैयारी करते होंगे तो कई बार इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है आप लोगों से। तो अठारह सौ उनहत्तर में जन्म इनका 2 अक्टूबर को पोरबंदर काठिया काठियावाड़ में, और माता इनकी पुतलीबाई थी और पिता करमचंद गांधी थे, इनके घर में हुआ था। और आप देखिए कि अठारह सौ तिरासी में कस्तूरबा कस्तूराबाई से इनकी शादी कर दी जाती है और अठारह सौ अट्ठासी में सितंबर में वकालत पढ़ने वो इंग्लैंड चले जाते हैं। और अठारह सौ तिरानवे में भारतीय फार्म के लिए केस लड़ने दक्षिण अफ्रीका रवाना हुए। वहां उन्हें उन सभी प्रकार के रंगभेद का सामना करना पड़ा। और आपको एक और बात बता देता हूँ यहाँ कि अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग गांधी जी की Biography जरूर पढ़िएगा, आत्मकथा जरूर पढ़िएगा, बहुत सच्चाई लिखी गई उसमें। अठारह सौ चौरानवे में रंगभेद का सामना वही रहकर समाज कार्य और वकालत करने का फैसला किया और नेटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना भी की थी। नेटाल इंडियन कांग्रेस से जुड़े हुए थे गांधी जी, ठीक है, इसकी स्थापना की थी। अठारह सौ निन्यानवे में ब्रिटिश सेना के लिए बोअर युद्ध में भारतीय भारतीय एम्बुलेंस सेवा तैयार की। 1901 में सपरिवार स्वदेश रवाना हुए और देश का दौरा किया। कलकत्ता के कांग्रेस अधिवेशन में भाग भी लिया और बंबई में वकालत का दफ्तर खोला।
फिर आप देखेंगे 1902 में भारतीय समुदाय द्वारा बुलाए जाने पर वो दक्षिण अफ्रीका पुनः वापस लौट जाते हैं और 1904 में इंडियन ओपिनियन साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन आरंभ करते हैं। फिर आप देखेंगे 1906 में जुलू विद्रोह के दौरान भारतीय एम्बुलेंस सेवा तैयार की गई और आजीवन ब्रह्मचर्य का व्रत लिया और एशियाटिक ऑर्डिनेंस के विरुद्ध जोहान्सबर्ग में प्रथम सप्ताह सत्याग्रह अभियान आरंभ किया था 1906 में। 1907 में ब्लैक एक्ट भारतीयों और अन्य एशियाई लोगों के जबरदस्ती पंजीकरण के विरुद्ध सत्याग्रह भी इन्होंने किया था गांधी जी ने। 1908 में आप देखेंगे सत्याग्रह के लिए जोहान्सबर्ग में प्रथम बार कारावास दंड और आंदोलन जारी रहा और द्वितीय सत्याग्रह में पंजीकरण प्रमाण पत्र जलाए गए और पुनः कारावास दंड मिला इन्हें। 1909 में जून में भारतीयों का पक्ष रखने इंग्लैंड रवाना हुए और नवंबर में दक्षिण अफ्रीका वापसी के समय जहाज में हिंद स्वराज लिखा था इन्होंने। तो ये भी छोटे छोटे पॉइंट रहते हैं, लेकिन कई बार आप देखते हैं कि एग्जाम में पूछ लेता है। 1910 में आप देखेंगे मई में जोहान्सबर्ग के निकट टॉल टॉल्स्टॉय फार्म की स्थापना की इन्होंने और 1913 में रंगभेद और दमनकारी नीतियों के विरुद्ध सत्याग्रह जारी रखा, द ग्रेट मार्च का नेतृत्व किया और जिसमें 2000 भारतीय खदान कर्मियों ने न्यू केसल से नेटाल तक की पदयात्रा की थी। और गांधी जी पर हो या किसी और पर, आप देखिए महापुरुष पर अगर कोई मूवी बनी हुई है तो उस तरह की मूवियाँ आप लोगों को जरूर देखना चाहिए, इतिहास भी आपका मजबूत होगा। लेकिन हमारे देश की विडंबना क्या है, हमारे देश में आप देखिए जो इतिहास पर ऐतिहासिक मूवियाँ बनती हैं उन्हें कम ही लोग पसंद करते हैं। हमारे यहाँ मिर्च मसाला नहीं होता है जब तक आप देखिए मूवी को पसंद ही नहीं किया जाता है। और अधिकतर हॉलीवुड आप लोग मूवियाँ देखते होंगे, इतिहास पर ही बनती हैं उनकी। 1915 में आप देखेंगे 21 वर्षों के प्रवास के बाद जनवरी में स्वदेश लौटे और मई में कोचरब में सत्याग्रह आश्रम की स्थापना की और आप देखेंगे 1917 में साबरमती नदी के पास स्थापित हुआ। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, साबरमती आश्रम भी आप लोग कहते हैं इसे। प्रवासी दिवस भी मनाया जाता है आप देखिए इन्हीं के आने के बाद से ही। और 1917 में बिहार में चंपारण सत्याग्रह का नेतृत्व किया था इन्होंने। और पहली बार आप देखिए लोग इन्हें देखने आते थे, जब ये बिहार में चंपारण गए तो आप देखिए किसानों का मुद्दा था ये, लोग इन्हें इसलिए देखने आते थे कि गांधी दिखता कैसा है। आप सोचिए इतनी पॉपुलैरिटी थी इनकी लोगों में। 1918 में फरवरी में अहमदाबाद में मिल मजदूरों के सत्याग्रह का नेतृत्व और मध्यस्थता द्वारा हल निकाला, इन सब के बारे में पढ़ा हुआ है। ठीक है, और खेड़ा आप देखेंगे खेड़ा आंदोलन में भी इन्होंने भाग लिया था। 1919 में जो रॉलेट बिल पास हुआ था जिसमें भारतीयों के आम अधिकार छीन लिए गए थे और विरोध में उन्होंने पहला अखिल भारतीय सत्याग्रह छेड़ा था और राष्ट्रव्यापी हड़ताल का आह्वान भी सफल हुआ था। अंग्रेजी साप्ताहिक पत्र यंग इंडिया और गुजराती साप्ताहिक पत्र नवजीवन के संपादक का पद भी ग्रहण किया था गांधी जी ने। 1920 में अखिल भारतीय होम रूल लीग के अध्यक्ष निर्वाचित हुए, केसर ए हिंद पदक लौटाया और द्वितीय राष्ट्रव्यापी सत्याग्रह आंदोलन आरंभ किया था इन्होंने।
और 1922 में आप देखते हैं कि असहयोग आंदोलन की बात हो रही है। 1922 में चौरी चौरा की हिंसक घटना के बाद जन आंदोलन स्थगित यानी कि वापस ले लिया गया था, रोक दिया गया था असहयोग आंदोलन, और उन पर राजद्रोह का मुकदमा भी चला था। उन्होंने स्वयं को दोषी स्वीकार किया था और जज ब्रोमफील्ड द्वारा छह वर्ष की कारावास का इन्हें दंड भी दिया गया था। आप सोचिए कि अपना अपराध ही कबूल कर रहे हैं कि हमें जो भी आपको फांसी देनी है दे दीजिए, जो सजा देनी है दे दीजिएगा। समझ रहे हैं, इस तरह के लोग देखे हैं भारत ने, तब जाकर आप देखिए आज़ाद हुए हम लोग। 1923 में दक्षिण अफ्रीका में सत्याग्रह पुस्तक और आत्मकथा के कुछ अंश कारावास के दौरान इन्होंने लिखे। 1924 में सांप्रदायिक एकता के लिए 21 दिन का उपवास रखा और बेलगांव कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष भी चुने गए। कांग्रेस की एक बार केवल ये अपनी जिंदगी में अध्यक्ष बने, वो 1924 में जो बेलगांव कांग्रेस अधिवेशन हुआ था उसमें। फिर आप देखेंगे 1930 में ऐतिहासिक नमक सत्याग्रह साबरमती से दंडी तक की यात्रा की थी। और ये सभी घटनाएं आप लोग पीछे पढ़ चुके हैं, तो सभी क्लासों को आप लोग क्रम से याद कर लीजिएगा और पढ़िएगा। 1931 में गांधी इरविन समझौता होता है। द्वितीय गोलमेज परिषद के लिए इंग्लैंड यात्रा, वापसी में महान दार्शनिक रोमा रोलान से भेंट होती है इनकी। और आप देखिएगा एक और बात याद रखिएगा, दूसरे गोलमेज सम्मेलन में इन्होंने भाग लिया था कांग्रेस की तरफ से, पहले और तीसरे में नहीं लिया था, ठीक है। 1932 में यरवदा जेल में आसबसों के लिए अलग चुनाव क्षेत्र, चुनावी क्षेत्र के विरोध में उपवास रखा। यरवदा पैक्ट को ब्रिटिश अनुमोदन और गुरुदेव की उपस्थिति में उपवास इन्होंने तोड़ा था। 1933 में साप्ताहिक पत्र हरिजन आरंभ किया था और साबरमती तट पर बने सत्याग्रह आश्रम का नाम हरिजन आश्रम कर दिया था और उसे हमेशा के लिए छोड़कर देशव्यापी अस्पृश्यता विरोधी आंदोलन छेड़ा था इन्होंने। उस समय आप देखिए कि छुआछूत भी बहुत एक तरह से भेदभाव होता था। 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह की घोषणा की और विनोबा भावे को उन्होंने पहला व्यक्तिगत सत्याग्रही चुना था। और फिर आप देखेंगे 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन का राष्ट्रव्यापी आह्वान किया और पूना के आगा खां महल में बंदी जहां सचिव और मित्र महादेव देसाई की का निधन हुआ था। तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। गांधी जी के बारे में छोटे छोटे पॉइंट हैं लेकिन मोटे मोटे पॉइंट हैं। 1944 में 22 फरवरी को आगा खां महल में कस्तूरबा का बासठ वर्ष के विवाह जीवन के पश्चात चौहत्तर वर्ष की आयु में इनकी डेथ हो गई थी। आप सोचिए कि गांधी जी बंद थे, जेल में बंद थे एक तरह से, और उनके सचिव और उनकी पत्नी की डेथ हो जाती है। आप सोचिए, तब जाकर हमें आज़ादी मिली। भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु खुशी खुशी आप देखिए फांसी पर चढ़ गए, तब आज़ादी मिली। और वो कहते हैं ना कि हमें जो आसानी से मिल जाता है उसकी हम लोग कदर नहीं करते हैं, वही आज देखा जा रहा है। आप देखिए जो अधिकार मिले हुए हैं, जो संविधान मिले हुए हैं, उसका हम कहाँ कुछ उपयोग करते हैं, कुछ नहीं करते हैं।
1946 में ब्रिटिश कैबिनेट मिशन ने से भेंट और पूर्वी बंगाल के उनचास गांव की शांति यात्रा, जहां सांप्रदायिक दंगों की आग भड़की हुई थी। और आज देखिए, आज के नेताओं को देख लीजिए आप लोग, कहीं दंगा हो जाता है तो वहां बहुत बाद में जाते हैं, जब सब कुछ खत्म हो जाता है। और गांधी जी कहते हैं कि उस समय मतलब सोचिए आप लोग कि दंगे हो रहे थे, उसी में निकल पड़े थे। और उन्नीस सौ सैंतालीस में सांप्रदायिक शांति के लिए बिहार यात्रा की इन्होंने। नई दिल्ली में लॉर्ड माउंटबेटन और जिन्ना से भेंट की और देश के स्वाधीनता दिवस यानी कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कलकत्ता में दंगे शांत करने के लिए उपवास और प्रार्थना भी किया। और 1948 में 30 जनवरी को नाथूराम गोडसे द्वारा शाम की प्रार्थना के लिए जाते समय बिड़ला हाउस में ने इनकी हत्या कर दी गई थी। और महात्मा गांधी को ब्रिटिश शासन के खिलाफ भारतीय भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के का नेता और राष्ट्रपिता माना जाता है। इनका पूरा नाम Mohandas Karamchand Gandhi था। और राजनीतिक और सामाजिक प्रगति की प्राप्ति की प्राप्ति हेतु अपने अहिंसक विरोध के सिद्धांत के लिए उन्हें अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त हुई। और दुनिया भर आप देखिए कि आज भी उनके विचारों की बात करते हैं, क्योंकि कहते हैं देखिए हिंसा, आपने देखा होगा अभी हाल ही में हमारे देश में तीन कृषि कानून आए हुए थे और बड़े लंबे समय तक आपने देखा है वो आंदोलन चला। अगर आप सोचिए कि अहिंसक आंदोलन चला, अगर हिंसक आंदोलन होता तो आप देखते कि दो मिनट में सरकार के द्वारा कदम करवा दिया जाता। तो अहिंसा में इतनी ताकत होती है, शांति में इतनी ताकत होती है। Mohandas Karamchand Gandhi भारत और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के एक प्रमुख राजनीतिक और आध्यात्मिक नेता थे। महात्मा गांधी का जन्म आपको बता चुका हूं 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात के पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ था। उनके माता पिता कट्टर हिंदू थे। उनके इनके पिता का नाम कमर करमचंद गांधी था। मोहनदास की माता का नाम पुतलीबाई था, जो करमचंद गांधी की चौथी पत्नी थी। ठीक है, और मोहनदास अपने पिता की चौथी पत्नी की अंतिम संतान थे। और उनके पिता करमचंद कबा गांधी पहले ब्रिटिश शासन के तहत पश्चिमी भारत के गुजरात राज्य में एक छोटी सी रियासत की राजधानी पोरबंदर पोरबंदर के पोरबंदर के दीवान थे। और मोहनदास का लालन पासना पालन वैष्णव मत में रमे परिवार में हुआ। उन पर कठिन नीतियों वाले धार्मिक भारतीय धर्म धर्म जैन धर्म का गहरा प्रभाव पड़ा और इस प्रकार उन्होंने स्वाभाविक रूप से अहिंसा, शाकाहार, आत्मशुद्धि के लिए उपवास और विभिन्न पंथों को मानने वालों के बीच परस्पर सहिष्णुता को अपनाया। और आप सभी को एक और बात मालूम होगी कि जैन, महावीर जैन, महावीर स्वामी के बारे में आप लोग पढ़े होंगे, उन्होंने तो पहले ही अहिंसा की बात की थी। अठारह सौ सतासी में मोहनदास ने जैसे तैसे बम्बई यूनिवर्सिटी की मैट्रिक परीक्षा पास की और भावनगर स्थित राम रामलाल दास कॉलेज में दाखिला लिया। उनके युवा मन में इंग्लैंड की छवि, दार्शनिक और कवियों की भूमि, संपूर्ण सभ्यता के केंद्र के रूप में थी और सितंबर 1888 में वह पानी के जहाज से इंग्लैंड पहुंच जाते हैं। वहां आप देखेंगे कि पहुंचने के 10 दिन बाद वह लंदन के चार कानून विश्व महाविद्यालय में से एक इनर टेम्पल में दाखिल होते हो गए। और मोहनदास करमचंद जब केवल तेरह वर्ष के थे और स्कूल में पढ़ते थे, पोरबंदर की एक व्यापारी की पुत्री कस्तूर कस्तूरबा बाई कस्तूरबा से उनकी शादी हो जाती है, विवाह हो जाता है। छोटी उम्र में बाल विवाह होते थे, उसके शिकार गांधी जी भी हुए। गांधी जी ने अपनी पढ़ाई को गंभीरता से लिया और लंदन यूनिवर्सिटी मैट्रिकुलेशन परीक्षा में बैठकर अंग्रेजी और लैटिन भाषा को इन्होंने सीखा, पढ़ा। और जितनी भाषाएं पढ़ें उतनी अच्छी बात है, और जितनी ज़्यादा भाषाएं आपको आएँ तो अच्छी बात है। जब वह पश्चिमी खानपान, तहजीब और पहनावे को अपनाने के लिए जूझते उन्हें अटपटा लगता। उन्हें एक शाकाहारी रेस्तरां के साथ साथ एक पुस्तक मिल गई जिसमें शाकाहार के पक्ष में तर्क दिए गए थे। वह लंदन वेजिटेरियन वेजिटेरियन सोसाइटी के कार्यकारी सदस्य भी बन गए और उसके सम्मेलनों में भाग लेने लगे और उनका पत्रिका में भी लिखने लगे। और यहाँ तीन वर्षों 1888 से अठारह सौ इक्यानवे तक रहकर उन्होंने बैरिस्टरी पास की। और जुलाई अठारह सौ इक्यानवे में जब गांधी भारत लौटे तो उनकी अनुपस्थिति में माता का देहांत हो गया था। और बम्बई न्यायालय में पहली ही बहस में वह नाकाम रहे और इसलिए वह राजकोट लौटकर मुकदमा लड़ने करने वालों के लिए अर्जी लिखने जैसे छोटे कामों के जरिए रोजो रोजी रोटी कमाने लगे। उन्होंने दक्षिण अफ्रीका में नटाल स्थित एक भारतीय कंपनी से एक साल के अनुबंध को स्वीकार करके राहत की सांस ली। और डरबन न्यायालय में यूरोपीय मजिस्ट्रेट ने उन्हें पगड़ी उतारने के लिए कहा, उन्होंने इनकार कर दिया और न्यायालय से बाहर चले गए। कुछ दिनों के बाद प्रिटोरिया जाते समय उन्हें Railway के प्रथम श्रेणी के डिब्बे से बाहर फेंक दिया गया। उन्होंने स्टेशन पर ठिठुरते हुए रात बिताई। नटाल में भारतीय व्यापारियों और श्रमिकों के लिए ये अपमान दैनिक जीवन का हिस्सा था। और आप सोचिए कि इतना कुछ झेल रहे हैं। अठारह सौ निन्यानवे में दक्षिण अफ्रीका बोअर के युद्ध में छिड़ने पर उन्होंने नटाल के ब्रिटिश उपनिवेश में नागरिकता के संपूर्ण अधिकारों का दावा करने वालों वाले भारतीयों से कहा कि उपनिवेश की रक्षा करना उनका कर्तव्य है। उन्होंने एक हजार एक सौ यानी कि ग्यारह सौ स्वयंसेवकों की एम्बुलेंस कोर की स्थापना की, जिसमें तीन सौ स्वतंत्र भारतीय और बाकी बंधुआ मजदूर थे। युद्ध की समाप्ति से दक्षिण अफ्रीका के भारतीयों को शायद ही कोई राहत मिली। और 1906 में ट्रांसवाल सरकार ने दक्षिण अफ्रीका की भारतीय जनता के पंजीकरण के लिए विशेष रूप से अपमानजनक अध्यादेश जारी किया। और भारतीयों ने सितंबर 1906 में जोहान्सबर्ग में गांधी के नेतृत्व में एक विरोध जनसभा का आयोजन किया और इस अध्यादेश के उल्लंघन और इसके परिणाम स्वरूप दंड भुगतने की शपथ ली। और इस प्रकार सत्याग्रह का जन्म हुआ, जो वेदना पहुंचाने के बजाय उन्हें झेलने, विद्वेषहीन प्रतिरोध करने और बिना हिंसा के उन उससे लड़ने की नई तकनीक दी। गांधी जी ने अंग्रेजों की कई बार मदद की, लेकिन उसके बदले आप देखिए कुछ नहीं मिला गांधी जी को।
दक्षिण अफ्रीका में सात वर्ष से अधिक समय तक संघर्ष चला इनका और इसमें उतार चढ़ाव आते रहे, लेकिन गांधी जी के नेतृत्व में भारतीय अल्पसंख्यकों के छोटे में छोटे समुदाय ने अपने शक्तिशाली प्रतिपक्षियों के खिलाफ संघर्ष जारी रखा और सैकड़ों भारतीयों ने अपने अंतःकरण और स्वाभिमान को चोट पहुंचाने वाले कानून के सामने झुकने के बजाय अपनी आजीविका और स्वतंत्रता की बलि चढ़ाना ज़्यादा पसंद किया। और 1913 में आंदोलन के अंतिम चरण में महिलाओं समेत सैकड़ों भारतीयों ने कारावास की सजा भुगती और खदानों में काम कर काम बंद करके हड़ताल कर रहे हजारों भारतीय मजदूरों को ने कोड़ों कोड़ों की मार, कोड़ा देखते हैं आप लोग, उसकी मार भी झेली, जेल की सजा और यहाँ तक कि गोली मारने के आदेश का भी साहसपूर्वक सामना किया। और भारतीयों के लिए यह घोर यंत्रणा थी, लेकिन दक्षिण अफ्रीका सरकार के लिए यह सबसे खराब प्रचार सिद्ध हुआ और उसने भारत व ब्रिटिश सरकार के दबाव के तहत एक समझौते को स्वीकार किया और जिस पर एक ओर गांधी और दूसरी ओर आप देखें दक्षिण अफ्रीकी सरकार के प्रतिनिधि general Lord John Christian Smuts से, से बातचीत ने बातचीत की थी इसमें। और गांधी जी गांधी की धार्मिक खोज उनकी माता पोरबंदर और राजकोट स्थित घर के प्रभाव से बचपन से में ही शुरू हो गई थी, लेकिन दक्षिण अफ्रीका पहुंचने पर इसे काफ़ी बल मिला। वह ईसाई धर्म पर टॉल्स्टॉय के लेखन पर मुग्ध थे। उन्होंने कुरान के अनुवाद का अध्ययन भी किया, हिंदू अभिलेखों और दर्शन में डुबकियां लगाईं और सापेक्षिक कर्म के अध्ययन, विद्वानों के साथ बातचीत और धर्मशास्त्रीय कृतियों के निजी अध्ययन से वह इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि सभी धर्म सत्य और फिर भी हर एक धर्म अपूर्ण है। एक बात और आपको बता दूं, आज के धर्म गुरु हों, नेता हों, किसी भी धर्म के हों, वो आप देखिए आपको आधी शिक्षा देते हैं। और आप सभी जानते हैं कि कभी भी कोई भी धर्म ये नहीं कहता है कि आप किसी के धर्म से, किसी व्यक्ति से नफरत करिए, किसी को मारिए, किसी को नुकसान पहुंचाइए, किसी को दुख पहुंचाइए। लेकिन आजकल आप देखते हैं कि नई नई परिभाषाएं गढ़ रहे हैं, नेता हमारे गढ़ रहे हैं और आप देखें धर्म गुरु गढ़ते रहते हैं। भगवत गीता जिसका गांधी ने पहली बार इंग्लैंड में अध्ययन किया, उनका आध्यात्मिक शब्दकोश बन गया और संभवतः उनके जीवन पर इसी का सबसे अधिक प्रभाव पड़ा। गीता में उल्लिखित संस्कृत के दो शब्दों में उन्हें सबसे ज़्यादा आकर्षित किया। एक था अपरिग्रह, त्याग, जिसका अर्थ था मनुष्य को अपने आध्यात्मिक जीवन को बाधित करने वाली भौतिक वस्तुओं का त्याग कर देना चाहिए और उसे धन संपत्ति के बंधनों से मुक्ति मुक्त हो जाना चाहिए। दूसरा शब्द था संभाव, समान भाव, और जिससे उन्हें दुख या सुख, जीत या हार सब में अड़िग रहना चाहिए और सफलता की आशा या असफलता के भय के बिना काम करना सिखाया। ये सिर्फ पूर्णता के समावेश समोपदेश नहीं थे। और आप देखिए कि महाभारत, आप देखिए गीता, आप लोग उससे बहुत कुछ सीख सकते हैं। और आप देखिए दुनिया के पहले अगर मोटिवेशनल स्पीकर की हम लोग बात करें तो कृष्ण भगवान ही थे, इस बात को नहीं भूलना चाहिए, ठीक है। तो ये भी रहा। 1904 में आप देखेंगे पूंजीवाद के आलोचक जॉन रस्किन के अनटू द लास्ट पढ़ने के बाद उन्होंने डरबन के पास फिनिक्स में एक फार्म की स्थापना की। वहां अपने मित्रों के साथ केवल अपने श्रम के बूते पर ही जी सकते थे। छह वर्ष के बाद गांधी जी की देखरेख में जोहान्सबर्ग के पास एक नई बस्ती विकसित हुई और रूसी लेखक और नीतिज्ञ के नाम पर इसे टॉल्स टाय फार्म का नाम दिया गया था। गांधी टॉल्स टाय के प्रशंसक थे और उनके पत्र व्यवहार करते थे। और उसके बाद आप देखें भारतीय राष्ट्रवादी भारत के नेता के रूप में उदय इनका। 1915 में आप सभी जानते हैं कि भारत लौट आते हैं और उन्होंने अगले चार वर्षों में भारतीय स्थिति का अध्ययन किया और स्वयं को उन लोगों को तैयार करने में बिताए जो सत्याग्रह के दौरान भारत में पिछले सामाजिक व राजनीतिक बुराइयों को हटाने में उनका अनुगमन करना चाहते थे। और आप देखिए सबसे पहले यहाँ आकर उन्होंने पूरे देश की एक तरह से भ्रमण किया। 1915 से 1918 तक वे के काल में गांधी जी भारतीय राजनीतिक परिधि पर अनिश्चितता से मंडराते रहे। इस काल में उन्होंने किसी भी राजनीतिक आंदोलन में शामिल होने से इनकार कर दिया और प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटेन के प्रयासों, यहाँ तक कि भारत की ब्रिटिश फौज, पहले में तो आप देखिए गांधी जी ने भारतीयों को अंग्रेजों की मदद करने के लिए कहा था पहले विश्व युद्ध में, सिपाहियों की भर्ती का भी समर्थन किया था और इसीलिए आप देखिए इन्हें सिपाही करने वाला एजेंट भी कहा गया था। साथ ही वह ब्रिटिश अधिकारियों की उद्दंडता भरी हरकतों की आलोचना भी करते थे और उन्होंने बिहार गुजरात के किसानों के उत्पीड़न का मामला भी उठाया। गांधी जी 1917 से 18 के दौरान बिहार के चंपारण नामक स्थान पर पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग किया था। यहाँ अकाल के समय गरीब किसानों को अपने जीवित रहने के लिए जरूरी खाद्य फसलें उगाने के स्थान पर नील की खेती करने के लिए जोर डाला जा रहा था। उन्हें अपनी पैदावार का कम मूल्य दिया जा रहा था और उन पर भारी करों का, टैक्स का दबाव लगा दबाव था। गांधी जी ने उस गांव का विस्तृत अध्ययन किया और जमींदारों के विरोध का आयोजन भी किया। जल्द ही जमींदारों के ने किसानों के पक्ष में एक कार करारनामे पर हस्ताक्षर किए और जिससे उनकी स्थिति में सुधार आया। और यहीं से आप देखिए गांधी जी भारत में और चर्चा में आ जाते हैं। और आप सभी जानते हैं इस बात को, और नहीं जानते हैं तो समझ लीजिए, आपको किसी भी राजनीतिक पार्टी में तभी जगह मिलेगी जब आप खुद मजबूत होंगे। तो आपको कोशिश भी नहीं करना चाहिए कि आप बिना मजबूती के किसी क्षेत्र में चर्चा में आ जाएं। पहले काम करिए, उसके बाद अपने आप आप देखिए कोई ना कोई आपको बुला जरूर लेगा जब आपका अच्छा काम आपसे लोग जुड़ रहे होंगे तो। और गांधी जी के आह्वान पर रॉलेट एक्ट कानून के विरोध में बंबई और देश के सभी प्रमुख नगरों में 30 मार्च 1919 को और 6 अप्रैल 1919 को हड़ताल हुई। और हड़ताल के दिन सभी शहरों का जीवन ठप पड़ हो गया, व्यापार बंद रहा, अंग्रेज अफसर असहाय से दिखे और इस हड़ताल से ने असहयोग के हथियारों की शक्ति पूरी तरह प्रकट कर दी। हजारों असहयोगियों को ब्रिटिश जेलों में ठूंस दिया गया। लाखों लोगों पर सरकारी अधिकारियों ने बर्बर अत्याचार किए। 1920 के पतझड़ तक गांधी राजनीति राजनीतिक मंच पर छा गए थे। भारत या शायद किसी भी देश में किसी राजनीतिक का इतना प्रभाव कभी भी नहीं रहा था। उन्होंने 35 वर्ष पुरानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को भारतीय राष्ट्रवाद के प्रभावी प्रभावशाली राजनीतिक हथियार में बदल दिया।
और फरवरी 1922 में आप देखेंगे यह आंदोलन जोर पकड़ता प्रतीत हुआ, लेकिन पूर्व पूर्वी भारत के दूरदराज के एक गांव चौरी चौरा में हिंसा भड़कने से गांधी ने अयोध्या आंदोलन यानी कि असहयोग आंदोलन आप सभी जानते हैं कि वापस ले लिया और 10 मार्च 1922 को गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया और उन्हें छह वर्षों के कारावास की सजा दी गई। अहिंसक असहयोग आंदोलन को जबरदस्त सफलता हासिल हुई थी उस समय। और सबसे दुर्भाग्य बात यह हुई कि 1920 से 22 के दौरान असहयोग आंदोलन में हिंदुओं और मुसलमानों के बीच मौजूद एकता खत्म हो चुकी थी। गांधी ने दोनों समुदायों को समझा बुझाकर उन्हें शंकाओं और कट्टरवाद के घेरे से बाहर निकालने का प्रयास किया और एक गंभीर सांप्रदायिक हिंसा के बाद 1924 के पतझड़ में उन्होंने तीन सप्ताह का उपवास किया ताकि लोगों को अहिंसा के मार्ग पर चलने को प्रेरित किया जा सके। जब इन्हें लोगों की लोगों से बात मनमानी होती तो क्या करते थे कि भूख हड़ताल शुरू कर देते थे। तो लोग कहते थे कि गांधी जी कहीं चल ना बसे, इसलिए मान लीजिए इनकी बात। सन 1925 में जब अधिकांश कांग्रेस जनों ने 1919 के भारतीय शासन विधान शासन विधान द्वारा स्थापित काउंसिल प्रवेश करने की इच्छा प्रकट की तो गांधी जी ने कुछ समय के लिए सक्रिय राजनीति से संन्यास भी ले लिया। उन्होंने अपने आगामी तीन वर्ष वर्ष ग्राम उत्थान कार्यों में लगाए। उन्होंने गांव की भयंकर निर्धनता को दूर करने के लिए चरखे पर सूत काटने का प्रचार किया। हिंदुओं में व्याप्त छुआछूत को मिटाने की कोशिश की इन्होंने, क्या की कोशिश की। और अपने इस कार्यक्रम को गांधी जी की रचनात्मक कार्यक्रम कहते हैं। इस कार्यक्रम के जरिए वे अन्य भारतीय नेताओं के मुकाबले गांव में निवास करने वाली देश की 90% जनता के बहुत अधिक निकट आ गए थे। और उन, उन्होंने सारे देश में गांव की गांव-गांव की यात्रा की और गांव की पोशाक अपना ली और उनकी भाषा में उनकी उनसे बातचीत की। और इस प्रकार उन्होंने गांव में रहने वाले करोड़ों की आबादी में राजनीतिक जागृति पैदा की और स्वराज की मांग को मध्यवर्गीय आंदोलन के स्तर से उठाकर देशव्यापी जन आंदोलन का रूप दे दिया है। अब आप देखिए हमारे जो महावीर स्वामी रहे हों, बुद्ध रहे हों, भगवान ये उपदेश भी देते थे तो आप देखिए लोकल भाषा में देखते थे। अब आप सोचिए कि किसी गांव में आप जा रहे हैं, वहां के लोगों को इंग्लिश नहीं आती है, आप अपना प्रवचन आप लोग इंग्लिश में देने लग जाइए, कुछ समझ में ही नहीं आएगा। और आप देखिए अगर गांव आप किसी गांव में जा रहे हैं, उनसे कहेंगे कि आप हमारे आंदोलन में जुड़िए, आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे हैं, वो कभी बात नहीं मानेंगे जब तक आप उनके जो स्थानीय मुद्दे होंगे, जो स्थानीय समस्याएं होंगी, उन्हें शामिल नहीं करेंगे। तो गांधी जी ने इस ओर ध्यान दिया और आप देखिए उनकी समस्याओं को उठाया, उनके समाधान की बात की, तब लोग और जुड़ना शुरू किए। और पंचायतों की अगर हम बात गांव की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि गांधी जी के कारण ही आप सोचिए कि आज पंचायतों की स्थापना हुई है। और अगर आप सोचिए कि 1948 में उनकी हत्या ना की जाती तो आप देखिए संविधान जब लागू हो रहा था तभी संविधान में पंचायतों को जगह मिल जाती है, जो आप देखते हैं तिहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद मिलती है। ठीक है, तो आप देखिए वो हिमायती बहुत थे पंचायतों के। और आप सभी जानते हैं कि ये हकीकत भी है कि अगर लोकतंत्र सही मायने में देखना है तो आप देखिए निचले स्तर तक हो। और आप देखिए कि शक्तियों का बंटवारा हो। अब आप देखिए गांव की समस्या को आपका प्रधानमंत्री थोड़ी समझ पाएगा या लोकसभा सदस्य थोड़ी समझ पाएगा या आप देखिए कि आपका विधायक थोड़ी समझ पाएगा, उसे समझ पाएगा स्थानीय कोई व्यक्ति, और आप देखिए वही उसका समाधान भी निकाल पाएगा। तो ये सभी बात भी कही थी गांधी जी ने। सन 1927 में ब्रिटिश सरकार ने सर जॉन साइमन के नेतृत्व में एक संविधान सुधार आयोग का गठन किया, जिसमें किसी भारतीय को शामिल नहीं किया गया और कांग्रेस और अन्य पार्टियों के द्वारा आयोग का बहिष्कार किए जाने से राजनीतिक घटनाक्रम तेज हुआ। और दिसंबर 1928 में कोलकाता कांग्रेस की बैठक के बाद, जिसमें गांधी ने पूर्ण स्वराज के लिए देशव्यापी अहिंसक आंदोलन की धमकी देकर ब्रिटिश सरकार से एक साल के भीतर भारत को अधिराज्य का दर्जा दिए जाने का प्रस्ताव रखा था। यानी कि ये क्या करते थे, मोहलत भी दे देते थे कि बेटा इतने समय में समझ जाओ और वरना हम तो आंदोलन करेंगे ही। कांग्रेस पार्टी पर फिर से गांधी जी का नियंत्रण हो जाता है और समाज के निर्धन वर्ग को प्रभावित करने वाले नमक कर के खिलाफ उन्होंने मार्च 1930 में सत्याग्रह शुरू किया। अब आप में से कई लोग पूछते रहते हैं कि नमक ही क्यों चुना सत्याग्रह करने के लिए। देखिए नमक हर किसी धर्म से जुड़ा हुआ है, हर व्यक्ति काम आता है। अब आप सोचिए कि जल ले लेते तो कोई कह देता है कि ये हिंदुओं से जुड़ा हुआ है, तो आप देखिए मुस्लिमों में फूट डल जाती। तो इसलिए आप देखिए गांधी जी भी बड़े चतुर थे। और ब्रिटिश राज्य के खिलाफ गांधी के अहिंसात्मक युद्ध में यह सबसे विशाल और सफल आंदोलन था और इसके फलस्वरूप साठ हजार से अधिक लोग गिरफ्तार किए गए। एक साल बाद भारत के ब्रिटिश वायसराय लॉर्ड इरविन के साथ बातचीत के बाद गांधी ने एक समझौता स्वीकार कर लिया और सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस ले लिया और लंदन में गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में ये शामिल हुए। दूसरे गोलमेज सम्मेलन में सितंबर 1932 में बंदी अवस्था में ही गांधी ने ब्रिटिश सरकार के द्वारा नए संविधान में अछूतों को अलग मतदाता सूची में शामिल करके उन्हें अलग करने के निर्णय के खिलाफ अनशन शुरू कर दिया। इसके फलस्वरूप देश भर में भावनात्मक आवेग उमड़ा पड़ा और हिंदू समुदाय और दलित नेताओं ने मिलजुल कर एक वैकल्पिक मतदाता सूची की व्यवस्था की रूपरेखा बनाई और ब्रिटिश सरकार ने इसे मंजूरी दे दी। क्योंकि आप देखिए कि ब्रिटिश सरकार तो हमेशा चाहती थी, अंग्रेज तो हमेशा चाहते थे कि फूट डाल, फूट पड़े इन लोगों में और वो अपने काम में सक्सेस हो सके आगे के लिए। 1934 में गांधी ने न सिर्फ कांग्रेस के नेता के पद से बल्कि पार्टी की सदस्यता से भी इस्तीफा दे दिया था। उनका मानना था कि पार्टी के अग्रणी सदस्यों ने सिर्फ राजनीतिक कारणों से अहिंसा को अपनाया है और राजनीतिक गतिविधियों के स्थान पर अब उन्होंने रचनात्मक कार्यक्रमों के जरिए सबसे निचले स्तर से राष्ट्र के निर्माण पर अपना ध्यान केंद्रित किया। दूसरे विश्व युद्ध शुरू होने के साथ ही भारत का राष्ट्रवाद संघर्ष अपने अंतिम महत्वपूर्ण चरण में प्रवेश कर गया और भारतीय स्वशासन का आश्वासन दिन जान दिए जान की शर्त पर भारतीय दिए जाने की शर्त पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस युद्ध में अंग्रेजों के साथ देने को तैयार थी। और 1942 में ग्रीष्म ग्रीष्म में गांधी ने अंग्रेजों से तत्काल भारत छोड़ो की मांग की और फांसीवाद शक्तियां विशेषकर जापान के खिलाफ युद्ध महत्वपूर्ण चरण में था।
और इसी समय तो आप देखते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन चला और उसमें आप देखेंगे कि अंग्रेजों ने तुरंत ही प्रतिक्रिया दिखाई और कांग्रेस के समूचे नेतृत्व को गिरफ्तार कर लिया, बड़े-बड़े नेताओं को, पार्टी को हमेशा का लिए कुचल देने का प्रयास किया और इसके फलस्वरूप हिंसा भड़क उठी और जिसे सख्ती से दबा दिया गया। भारत और ब्रिटेन के बीच दूरी पहले से ही कहीं अधिक बढ़ गई थी और 1945 में लेबर पार्टी की जीत के साथ ही भारत ब्रिटेन के संबंध में एक नया अध्याय जुड़ता है। अगले दो वर्ष के दौरान ब्रिटिश सरकार मुस्लिम लीग के नेता A M Jinnah, Muhammad Ali Jinnah, Congress party के नेताओं के बीच लंबी त्रिपक्षीय वार्ता हुई, जिसके फलस्वरूप 3 जून 1947 को माउंटबेटन योजना तैयार हुई और 15 अगस्त 1947 को दो राष्ट्र भारत और पाकिस्तान का निर्माण हो जाता है। अंतिम समय तक आप देखिए गांधी जी इसका विरोध करते हैं, लेकिन कोई ऑप्शन भी नहीं था। भारत की अखंडता के बिना देश को स्वतंत्र होना गांधी की जीवन की सबसे बड़ी निराशाओं में से एक था। जब गांधी और उनके सहयोगी जेल में थे तो मुस्लिम अलगाववाद को काफी बढ़ावा मिला। 1946-47 में जब संवैधानिक व्यवस्थाओं पर अंतिम दौर की बातचीत चल रही थी तो हिंदुओं और मुसलमानों के बीच भड़की सांप्रदायिक हिंसा ने ऐसा अप्रिय माहौल बना दिया जिससे गांधी जी की तर्क और न्याय, सहिष्णुता और विश्वास संबंधी अपीलों के लिए कोई स्थान नहीं था। और जब उनकी राय के खिलाफ उपमहाद्वीपीय विभाजन के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया गया तो वह सांप्रदायिक संघर्ष से समाज पर लगे जख्मों को भरने में तन मन से जुट गए। उन्होंने बंगाल बिहार के दंगाग्रस्त क्षेत्रों का दौरा भी किया और इसके शिकार हुए लोगों को दिलासा दिलाया कि शरणार्थियों को पुनर्वास का प्रयास किया और शंका और घृणा से भरे माहौल में यह एक मुश्किल और हृदय विदारक कार्य था। गांधी पर दोनों समुदायों ने आरोप भी लगाए। आप देखिए हिंदुओं के हिंदू कहते थे मुस्लिमों के हिमायती हैं, मुस्लिम कहते थे हिंदुओं के हिमायती हैं। जब उनकी उनकी बातों पर कोई असर नहीं हुआ तो वह अनशन पर बैठ गए और 30 जनवरी 1948 को शाम जब वह एक प्रार्थना सभा में भाग ले रहे थे तब एक युवा हिंदू कट्टरपंथी नाथूराम गोडसे ने गोली मारकर हत, उनकी हत्या कर दी। यहाँ तक आप देखिए पहुंच चुका माहौल। एक बात यहाँ और आप लोग याद रखिएगा, कहते हैं कि कई विद्वान इतिहासकार कहते हैं गांधी जी तो यहाँ तक तैयार हो गए थे कि भारत का बंटवारा ना हो, पाकिस्तान अलग ना हो, मोहम्मद अली जिन्ना अगर प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं तो बन जाए, फिर भी आप देखिए बंटवारा होकर होकर ही माना, क्योंकि बहुत आगे तक बढ़ चुकी थी ये बात। अब बात करते हैं पंडित Jawaharlal Nehru की, इनके बारे में जान लीजिए। ये आप सभी जानते हैं कि पंडित Jawaharlal Nehru की जब बात होती है तो हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री बने आगे चलकर, आप सभी को मालूम है, और लंबे समय तक प्रधानमंत्री रहे। तो इनका जन्म आप देखेंगे 14 नवंबर अठारह सौ नवासी को होता है प्रयागराज में, इलाहाबाद में।
और 27 मई 1964 को इनकी डेथ हो जाती है। तो 14 नवंबर अठारह सौ नवासी को उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में जन्मे पंडित नेहरू का बचपन काफी शानो शौकत से बीता है। उनके पिता देश के उच्च वकीलों में से एक थे। पंडित मोतीलाल नेहरू एक धनान्य वकील थे। उनकी मां का नाम स्वरूप रानी था। किनकी? पंडित Jawaharlal Nehru की। वह मोतीलाल नेहरू के इकलौते पुत्र थे। इसके अलावा मोतीलाल नेहरू की तीन पुत्रियां थीं। उनकी बहन विजया लक्ष्मी पंडित बाद में संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहली महिला अध्यक्ष भी बनी। देखिए, संयुक्त राष्ट्र के बारे में भी बता देता हूँ, यूनाइटेड नेशंस के बारे में। इस तरह के जो संगठन है उनके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर याद रखा करिएगा, इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में पूछ लेता है। अगर यूएन की बात करें तो 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आप देखेंगे कि भारत की स्वतंत्रता के प्रति उनका लगाव बचपन से ही था। Jawaharlal Nehru ने अपने पिता मोतीलाल नेहरू से अत्यधिक प्रभावित थे और मोतीलाल नेहरू पर पश्चात संस्कृति का अधिक असर था। और आप देखेंगे कि जवाहर को 13 मई 1905 को लंदन के निकट हैरो में शिक्षा प्राप्त करने के लिए भेज दिया गया। 1912 में जब भारत वापस आए तो उनके पिता की असिस्टेंट के रूप में वकालत की प्रैक्टिस करने लगे। वो भारत लौटने के चार वर्ष बाद 1916 में नेहरू का विवाह कमला कौल के साथ हो जाता है। 1917 में Pandit Jawaharlal Nehru home rule league में शामिल हो जाते हैं। 1919 में आप देखें जब वे महात्मा गांधी के संपर्क में आए तब से वो सही मायने में राजनीति में प्रवेश करते हैं। और उस समय महात्मा गांधी ने रॉलेट अधिनियम के खिलाफ एक अभियान शुरू किया हुआ था। नेहरू महात्मा गांधी के सक्रिय लेकिन शांतिपूर्ण सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रति बहुत आकर्षित हुए और गांधी जी से मिलने के बाद मोतीलाल नेहरू पर भी देश प्रेम का रंग चढ़ गया और पंडित जवाहरलाल और मोतीलाल नेहरू ने पश्चिमी कपड़ों और महंगी संपत्तियों का त्याग भी कर दिया। वे अब खादी कुर्तों और गांधी टोपी पहनने लगे। Jawaharlal Nehru ने 1920 से 1922 में असहयोग आंदोलन में सक्रिय हिस्सा लिया और इस दौरान पहली बार वो गिरफ्तार भी हुए। और नेहरू की विश्व के बारे में जानकारी से गांधी जी काफ़ी प्रभावित भी थे और Jawaharlal Nehru 1924 में इलाहाबाद नगर निगम के अध्यक्ष भी चुने गए और उन्होंने शहर के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में दो वर्ष तक सेवा दी। और नेहरू मातृभूमि की स्वतंत्रता हेतु अक्सर अंग्रेजों द्वारा जेल भेज भेज दिए जाते थे। और ऐसे ही एक अवसर पर 1942 से 1940 के दौरान जब वे अहमदनगर की जेल में थे तब उन्होंने भारत एक खोज पुस्तक लिखी थी। भारत एक खोज किसकी पुस्तक है? पंडित Jawaharlal Nehru की। और जिसमें उन्होंने भारत के गौरव के पूर्ण इतिहास बहुत ही सुंदर वर्णन किया हुआ है। टाइम हो तो आप लोग पढ़ सकते हैं। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन लाहौर में आयोजित हुआ और जिसमें Jawaharlal Nehru कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष चुने गए। इसी सत्र के दौरान एक प्रस्ताव भी पारित किया गया जिसमें पूर्ण स्वराज की मांग रखी गई और 26 जनवरी 1930 को लाहौर में Jawaharlal Nehru ने स्वतंत्र भारत का झंडा भी फहराया था। आज भी आप देखते हैं कि 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में आप लोग मनाते हैं। Jawaharlal Nehru 1930 से 1940 के दशक में भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के एक पुरजोर योद्धा रहे हैं। क्या रहे? योद्धा रहे हैं। और आप देखेंगे कि प्रमुख नेताओं में से एक थे। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को आज़ादी मिलने के बाद वे स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री बनते हैं। संसदीय सरकार की स्थापना और विदेशी मामलों में गुटनिरपेक्ष नीतियों की शुरुआत पंडित Jawaharlal Nehru द्वारा हुई। पंचायती राज के हिमायती नेहरू जी का कहना था कि अंतर्राष्ट्रीय दृष्टि से आज का बड़ा सवाल विश्व शांति का है और आज हमारे लिए यही विकल्प है कि हम दुनिया को उसके अपने रूप में ही स्वीकार करें और हम देश को इस बात की स्वतंत्रता देने देते रहे कि वह अपने ढंग से अपना विकास करें और दूसरों से सीखें, लेकिन दूसरों पर उस पर अपनी कोई चीज़ नहीं थोपें। निश्चित ही इसके लिए एक नई मानसिक विधा चाहिए। पंचशील या पांच सिद्धांत यही विधा बताते हैं। और अंग्रेजों ने करीब 500 देसी रियासतों को एक साथ स्वतंत्र किया था। और वक्त सबसे पहले बड़ी चुनौती, सबसे पहली चुनौती यही थी कि उन्हें एक झंडे के नीचे लाना। और इसमें आप देखिए कि आपके Sardar Vallabhbhai Patel का बहुत बड़ा योगदान माना जाता है। उन्होंने भारत के पुनर्गठन के रास्ते में उभरी हर चुनौतियों का समझदारी पूर्वक सामना किया और Jawaharlal Nehru ने आधुनिक भारत के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाई। उन्होंने योजना आयोग का गठन किया था, विज्ञान प्रौद्योगिकी के विकास को प्रोत्साहन दिया, तीन लगातार पंचवर्षीय योजना का शुभारंभ किया। उनकी नीतियों के कारण देश में कृषि सुधार उद्योग का एक नया युग शुरू हुआ। नेहरू ने भारत की विदेश नीति के विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ को सुबह पंडित Jawaharlal Nehru की तबीयत अचानक खराब हुई और दोपहर दो बजे उनकी मृत्यु हो गई। मृत्यु के समय उनके बिस्तर के पास टेबल में पर रॉबर्ट फास्ट की किताब खुली हुई थी। एक बात आप लोगों को और बता दूं, देखिए गांधी जी गांधी जी के प्रभाव में आने के बाद आप देखिए कि मोतीलाल नेहरू से इनके कई बार मतभेद मतभेद देखिए, विचारधारा अलग अलग देखी, लेकिन आप देखिए मनभेद अलग होता है, मतभेद अलग होता है। बाप का अगर आप देखिए कि बेटे से मतभेद है तो कोई बड़ी बात नहीं है, अच्छी बात है, लेकिन मनभेद अलग होता है, मनभेद खत्म कभी नहीं होता है। और आप देखिए ये परिवार की दूरियां बढ़ा देता है, तो ये भी याद रखिएगा। और कहते हैं कि देखिए जब पंडित Jawaharlal Nehru की पहली मंत्रिमंडल का गठन होता है तो आप देखिए उनकी विचारधारा, पंडित Jawaharlal Nehru की विचारधारा सरदार वल्लभ भाई पटेल से नहीं मिलती थी। आप देखिए कि भीमराव अंबेडकर साहब से नहीं मिलती थी, लेकिन फिर भी उन्हें जगह दी गई क्योंकि भीमराव अंबेडकर साहब कानून की ज्ञाता थे, इसलिए कानून मंत्री बनाया गया। और Sardar Vallabhbhai Patel देश को एक करने में बहुत अच्छा योगदान निभा सकते थे, इसलिए उन्हें क्या बनाया गया, होम मिनिस्टर बनाया गया, गृह मंत्री बनाया गया। तो इस तरह से आप देखिए, और उस समय आज़ाद हम भली हो गए थे, लेकिन हमारे सामने हजारों समस्याएं खड़ी हुई थी मोहबा के, तो उस क्षेत्र में हम लोगों ने काफ़ी काम भी किया, तो ये भी याद रखिएगा। और अब बात करते हैं नेताजी किसके बारे में, नेताजी Subhash Chandra Bose के बारे में। आप देखेंगे नेताजी Subhash Chandra Bose ये तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे को इनकी इनका जन्म होता है और 18 अगस्त 1945 को इनकी डेथ हो जाती है। ठीक है, तो इनके बारे में भी याद रखिएगा आप लोग।
नेताजी सुभाष चंद्र का बोस जन्म तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे को उड़ीसा में होता है, उड़ीसा के कटक में एक संपन्न बंगाली परिवार में इनका जन्म हुआ था। और सुभाष चंद्र बोस के अतिरिक्त भारत के इतिहास में ऐसा कोई व्यक्तित्व नहीं हुआ जो एक साथ महान सेनापति, वीर सैनिक, राजनीतिक का अद्भुत खिलाड़ी और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त नेताओं के समक्ष समकक्ष साधिकार बैठकर कूटनीति करने वाला हो। यानी कि हर क्षेत्र में आप देखिए महारत हासिल किए हुए थे, समझ सकते हैं आप लोग। और उसके बाद आप देखेंगे भारत की आज़ादी यानी कि स्वतंत्रता के लिए सुभाष चंद्र बोस ने करीब करीब पूरे यूरोप में अलग जगाया था। और महात्मा गांधी के नमक सत्याग्रह को नेपोलियन की पेरिस यात्रा की संज्ञा देने वाले सुभाष चंद्र बोस का एक ऐसा व्यक्तित्व था और जिसका मार्ग कभी भी स्वार्थों से नहीं रुका। और आप देखिए नेताजी ने में सच्चाई के सामने खड़े होने की अद्भुत क्षमता भी थी। बोस के पिता का नाम जानकीनाथ बोस, माँ का नाम प्रभावती था। और जानकीनाथ बोस कटक शहर की मशहूर वकील थे। और आप देखेंगे सुभाष चंद्र बोस उनकी नौवीं संतान और पांचवें बेटे थे। अपने सभी भाइयों में से सुभाष चंद्र को सुभाष को सबसे अधिक लगाव शरद चंद्र से था। देख लीजिए ये पिक्चर आपको दिखाई दे रही होगी। नेताजी की प्रारंभिक पढ़ाई कटक के रेवेंसॉ कॉलेजिएट स्कूल में हुई और उनकी शिक्षा कलकत्ता की प्रेसिडेंसी कॉलेज और स्कॉटिश चर्च कॉलेज में हुई। और बाद में भारतीय प्रशासनिक सेवा इंडियन सिविल सर्विस की तैयारी के लिए उनके माता पिता ने बोस को इंग्लैंड कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय भेज दिया। अंग्रेजी शासनकाल में भारतीयों के लिए सिविल सर्विस परीक्षा में जाना बहुत कठिन होता था और आज भी है आप देखिए, किंतु उन्होंने सिविल सर्विस की परीक्षा में चौथा स्थान प्राप्त किया। और 1921 में आप देखेंगे भारत में बढ़ती राजनीतिक गतिविधियों का समाचार पाकर बोस ने अपनी उम्मीदवारी वापस ले ली और शीघ्र ही भारत लौट आते हैं। सिविल सर्विस छोड़ने के बाद वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ जुड़ जाते हैं। और आप सोचिए कि सिविल सर्विस में जो सिलेक्ट होता था उन्हें उसे बहुत सुविधाएं मिलती थी, और आज सोचिए कोई छोड़ेगा देश के लिए? कभी नहीं। तो इस तरह के युवा थे उस समय हमारे देश में, तब जाकर हम आज़ाद हुए। सुभाष चंद्र बोस महात्मा गांधी की अहिंसा के विचारों से सहमत नहीं थे और वास्तव में महात्मा गांधी उदार दल के नेतृत्व करते थे, वहीं सुभाष चंद्र बोस जोशीले क्रांतिकारी दल के प्रिय थे। और महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस के विचार भिन्न भिन्न थे, लेकिन वे ये यह अच्छी तरह जानते थे कि महात्मा गांधी उनका मकसद एक है, यानी देश की आज़ादी। और सबसे पहले गांधी जी को राष्ट्रपिता कहकर नेताजी ने ही संबोधित किया था। विचारधारा अलग थी, मत अलग थे, लेकिन आप देखिए आपसी मतभेद कभी नहीं थे, ये आप लोग अलग याद रखिएगा। 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष निर्वाचित होने के बाद उन्होंने राष्ट्रीय योजना आयोग का गठन किया। यह नीति गांधीवादी आर्थिक विचारों के अनुकूल नहीं थी। उन्नीस सौ उनतालीस को बोस पुनः एक बार गांधी गांधीवादी प्रतिद्वंदी को हराकर विजयी हुए। और इसमें गांधी जी ने अपनी हार कहा था। उसके बाद इन्होंने पद त्याग दिया था। गांधी ने इसे अपनी हार के रूप में लिया। उससे अध्यक्ष चुने जाने पर गांधी जी ने कहा, बॉस की जीत मेरी हार है। और ऐसा लगने लगा कि वह कांग्रेस वर्ग की कमेटी से त्यागपत्र दे दिए। गांधी जी के विरोध के चलते बॉस साहब ने त्यागपत्र दे दिया था। इस बीच दूसरा युद्ध छिड़ गया और बॉस का मानना था कि अंग्रेजों के दुश्मनों से मिलकर आज़ादी हासिल की जा सकती है। उनके विचारों को देखते हुए उन्हें ब्रिटिश सरकार से कोलकाता में नज़रबंद कर लिया, लेकिन वह अपने भतीजे शिशिर कुमार बोस की सहायता से वहां से भाग निकले थे। वह अफगानिस्तान सोवियत संघ होते हुए जर्मनी पहुंचे और विदेशों में भी आप देखिए इन्होंने अपना पूरा सहूलियत मतलब सहायता ली और आप देखिए कि लड़ा अंग्रेजों के खिलाफ। सक्रिय राजनीति में आने से पहले नेताजी ने पूरी दुनिया का भ्रमण किया और 1933 से आप देखिए 1936 तक यूरोप में रहे। यूरोप में यह दौर था हिटलर के नाजीवाद और मुसोलिनी के फांसीवाद का। इंग्लैंड के खिलाफ लड़ाई में नेताजी को हिटलर और मुसोलिनी में भविष्य का मित्र दिखाई पड़ रहा था। उनका मानना था कि स्वतंत्रता हासिल करने के लिए राजनीतिक गतिविधियों गतिविधियों के साथ साथ कूटनीतिक और सैन्य सहयोग की भी जरूरत हो पड़ती है। Subhash Chandra Bose ने 1937 में अपनी सेक्रेटरी ऑस्ट्रियन युवती एमिली से शादी भी कर ली थी और नेताजी हिटलर से मिले और उन्होंने ब्रिटिश हुकूमत और देश की आज़ादी के लिए कई काम किए। उन्होंने 1943 में जर्मनी छोड़ दिया। वहां से वह जापान पहुंचे। जापान में आप देखेंगे से वह सिंगापुर पहुंचते हैं, जहां उन्होंने कैप्टन मोहन सिंह द्वारा स्थापित आज़ाद हिंद फौज की कमान अपने हाथों मिली और उस वक्त रास बिहारी बोस आज़ाद हिंद फौज के नेता थे। उन्होंने आज़ाद हिंद फौज का पुनर्गठन किया। नेताजी के नाम से प्रसिद्ध Subhash Chandra Bose ने सशक्त क्रांति द्वारा भारत को स्वतंत्र कराने के उद्देश्य से 21 अक्टूबर 1933 को आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना की। आज़ाद हिंद फौज का गठन किया। महिलाओं की रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट का गठन किया, जिसमें की कमान लक्ष्मी सहगल के पास थी। नेताजी अपनी आज़ादी आज़ाद हिंद फौज के साथ 4 जुलाई 1944 को बर्मा पहुंचते हैं और यहीं पर उन्होंने अपनी प्रसिद्ध नारा, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, इस नारे को भी याद रखिएगा, नेताजी से जुड़ा हुआ है। और 18 अगस्त 1945 को टोक्यो जाते समय ताइवान के पास नेताजी की मौत हवाई दुर्घटना में हो गई थी, लेकिन उनका शव नहीं मिल पाया। नेताजी की मौत के कारणों पर आज भी विवाद बना हुआ है और आप देखिए कई विद्वान इस पर किताबें भी लिख चुके हैं, तो आप लोग भी पढ़िएगा उन किताबों को। उनका मौत का रहस्य बना हुआ है अभी भी। अब बात करते हैं हम लोग Sardar Vallabhbhai Patel साहब के बारे में। और आपको बता दूं कि इनका जन्म 31 अक्टूबर 1875 में होता है और इनकी डेथ 15 दिसंबर 1950 में होती है मुंबई में। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और सरदार पटेल भाई पटेल का जन्म 31 अक्टूबर अठारह सौ पचहत्तर को गुजरात में हुआ और भारत के स्वाधीनता संग्राम के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेताओं में से वो एक थे। 1917 में Mohandas Karamchand Gandhi से प्रभावित होने के बाद पटेल के जीवन की दिशा बदल गई और पटेल गांधी के सत्याग्रह अहिंसा की नीति के साथ तब तक जुड़े रहे जब तक वे अंग्रेजों के खिलाफ भारतीयों के संघर्ष में कारगर रहा। लेकिन उन्होंने कभी भी खुद को गांधी के नैतिक विश्वासों, आदर्शों के साथ नहीं जोड़ा। उनका मानना था कि उन्हें सार्वभौमिक रूप से लागू करने का गांधी का आग्रह भारत के तत्कालीन राजनीतिक और आर्थिक व सामाजिक परिप्रेक्ष्य में अप्रासंगिक है। फिर भी गांधी के अनुसरण और समर्थन के संकल्प के बाद पटेल ने अपनी शैली और वेशभूषा में परिवर्तन कर लिया। उन्होंने गुजरात क्लब छोड़ दिया, भारतीय किसानों के समान सफेद वस्त्र पहनने लगे, उन्होंने भारतीय खान पान को अपना लिया। आप देखिए कि गांधी जी से विचारधारा है उनकी अलग, लेकिन फिर भी गांधी जी की बात मान रहे हैं। आज के समय में आप देखिए, अगर आपकी विचारधारा आपकी किसी मतलब अच्छे रिश्ते में भी नहीं मिल रही तो वो आपको दुश्मन समझने लगता है। उसके बाद आप देखिएगा कि 1917 से 1924 तक पटेल ने अहमदाबाद के पहले भारतीय निगम आयुक्त के रूप में सेवा दी और 1924 से 1928 तक वह इसके निर्वाचित नगर पालिका के अध्यक्ष रहे। 1918 में पटेल ने अपनी पहली छाप छोड़ी, जब भारी वर्षा से फसल तबाह होने के बाद बंबई सरकार द्वारा पूरा सालाना लगान वसूलने के फैसले के विरुद्ध उन्होंने गुजरात के खेड़ा जिले में किसानों और काश्तकारों के आंदोलन की रूपरेखा बनाई। 1928 में पटेल ने बढ़ते हुए करों के खिलाफ बारदोली के भूमिपतियों के संघर्ष का सफलतापूर्वक नेतृत्व किया और कहते हैं कि बारदौली आंदोलन के कुशल कुशल नेतृत्व के कारण उन्हें सरदार की उपाधि मिली थी। तो ये भी कई बार पूछ लेता है वनडे एग्जाम में भी कि सरदार की उपाधि कब मिली थी इन्हें, यहाँ की महिलाओं ने, बारदौली की महिलाओं ने दी थी, ठीक है, जब इन्होंने यहाँ किसानों की लड़ाई लड़ने आए हुए थे। और उसके बाद देश भर में राष्ट्रवादी नेता के रूप में उनकी पहचान बन गई और Jawaharlal Nehru के विपरीत जो स्वतंत्रता के लिए संघर्ष में हिंसा की अनदेखी करने के पक्ष में थे, पटेल नैतिक नहीं व्यवहारिक आधार पर स्वतंत्रता स्वतंत्र सशक्त आंदोलन को नकारते थे। पटेल का मानना था कि विफल रहेगा उसका जबरदस्त जबरदस्त दमन भी होगा। गांधी की भांति पटेल भी भविष्य में ब्रिटिश राष्ट्रकुल में स्वतंत्र भारत की भागीदारी में लाभ देखते थे, बाशर्त भारत को एक बराबरी के सदस्य के रूप में शामिल किया जाए। और वह भारत में आत्मनिर्भरता और आत्मविश्वास कायम करने पर जोर भी देते थे, लेकिन गांधी के विपरीत वह हिंदू मुस्लिम एकता को स्वतंत्रता के पूर्व शर्त नहीं मानते थे और गांधी जी की गलती भी इसे मानते थे। बलपूर्वक आर्थिक की आर्थिक और सामाजिक बदलाव लाने की आवश्यकता के बारे में पटेल Jawaharlal Nehru से असहमत असहमत थे।
और आप देख रहे हैं कि असहमत थे। आगे चलकर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि गृह मंत्री बनाया जाता है, उप प्रधानमंत्री बनाया जाता है देश का। आज के समय में आपको लगता है कि कोई दूसरी विचारधारा वाले व्यक्ति को अपनी सरकार में कोई पार्टी शामिल कर सकती है? हिंदू मूल्यों से उपजे रूढ़िवादी पटेल ने भारत की सामाजिक और आर्थिक संरचना में समाजवादी विचारों को अपनाने की उपयोगिता का उप, उपहास किया। वह मुफ्त उद्यम में यकीन रखते थे, मुक्त उद्यम में यकीन रखते थे। इस प्रकार उन्हें रूढ़िवादी तत्वों का विश्वास प्राप्त हुआ और उनके प्राप्त धन से ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की गतिविधियां संचालित होती थी। 1930 में नमक सत्याग्रह के दौरान पटेल को तीन महीने की जेल भी हुई और मार्च 1931 में पटेल ने इंडियन नेशनल कांग्रेस की कराची अधिवेशन की अध्यक्षता की और जनवरी 1932 में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। जुलाई 1934 में वह रिहा हो गए। 1937 में आप देखेंगे कि चुनाव में उन्होंने कांग्रेस पार्टी के संगठन को व्यवस्थित किया। अक्टूबर 1940 में कांग्रेस के अन्य नेताओं के साथ पटेल भी गिरफ्तार होते हैं। अगस्त 1941 में फिर से रिहा हो जाते हैं। और द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जब जापानी हमले की आशंका हुई तो पटेल ने गांधी की अहिंसा की नीति को अव्यवहारिक बताकर खारिज कर दिया। तो ये भी देखने को मिलेगा, क्या मिला, ये भी देखने को मिला। और आप देखेंगे कि उन्होंने सत्ता के हस्तांतरण के मुद्दे पर भी पटेल का गांधी से इस बात पर मतभेद था कि उपमहाद्वीप का हिंदू भारत और मुस्लिम पाकिस्तान के रूप में विभाजन अपरिहार्य है और पटेल ने जोर दिया कि पाकिस्तान दे देना चाहिए, दे देना भारत के हित में होगा। और उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की आज़ादी के बाद पहले तीन वर्ष में उप प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, सूचना मंत्री, राज्य मंत्री रहे और स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद करीब 500 से ज़्यादा देसी रियासतों को एकीकरण सबसे बड़ी समस्या थी और कुशल कूटनीति और जरूरत पड़ने पर सैन्य हस्तक्षेप के जरिए उन्होंने उन अधिकांश रियासतों को तिरंगे के तले लाने में सफलता भी प्राप्त की। और ऐसा कहा जाता है कि को सरदार पटेल, वल्लभ भाई पटेल रियासतों के जो राजा हुआ करते थे उनके पास जाते थे, पहले बड़े प्यार से समझाते थे कि आपको इतनी शक्ति दे देंगे, आपका ख्याल रखा जाएगा, आप ये कर लीजिएगा, वो कर लीजिएगा, आप भारत में एक रहिएगा। लेकिन अगर आप देखिए कि वो नहीं मानते थे तो आप देखिए फिर डंडा उठाने का काम करते थे, सेना भेज देते थे। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि देश भर की जनता, जो भी भारतीय जनता थी, भारतीय लोग थे, वो आज़ाद होने के लिए लड़े थे, किसी राजा के गुलाम बनने के लिए नहीं लड़े थे। तो ये भी वो कह देते थे। और इसी उपलब्धि के चलते सरदार पटेल लोहे पुरुष और भारत का बिस्मार्क की उपाधि से सम्मानित किया गया। ये उपाधियां भी याद रखिएगा, कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है। उन्हें मरने के बाद आप देखिए मरणोपरांत उन्नीस सौ इक्यानवे का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न दिया गया। सरदार पटेल जी का निधन आप देखेंगे 15 दिसंबर 1950 को मुंबई महाराष्ट्र में हुआ था। एक बात आप लोगों को और बता दूं, यहाँ कई लोग आप देखते हैं कि कई पार्टियां हैं ऐसी जो आप देखते हैं कि इन्हें सरदार पटेल साहब को मानती हैं, गांधी जी को गाली देती हैं, कई लोग ऐसे मिल जाएंगे। लेकिन आपको बता दूं कि ना तो उन्होंने सरदार पटेल को पढ़ा है, ना ही गांधी को पढ़ा है। क्योंकि आप देखिए इतने मतभेद होने के बाद भी गांधी जी का वो सम्मान करते थे। कभी उन्होंने ऐसा नहीं किया कि गांधी जी को उनसे गुस्सा होना पड़ा या आप सोचिए कि रिश्ते खराब करने पड़े हों। और यही नतीजा रहा कि आप देखिए कि हमेशा मतभेद होने के बाद भी मनभेद नहीं हुए उनके। सरदार पटेल का योगदान अगर आप देखें तो देसी रियासतों के एकीकरण की समस्या को पटेल ने बिना खून खराबे की बड़ी खूबी से हल किया। देसी राज्यों में आप देखें राजकोट, जूनागढ़, बहावलपुर, बड़ोदरा, कश्मीर, हैदराबाद को भारतीय महाद्वीप में सम्मिलित करने में सरदार को कई पेचीदगियों का सामना करना पड़ा। और आप देखिए जम्मू कश्मीर तो अभी तक विवादित बना रहा है। और आप देखिए कि हैदराबाद, जूनागढ़ ये भी विवादित, सबसे बाद में ये आप देखिए इनका समाधान हुआ। जब चीन के प्रधानमंत्री चाओ एन लाई ने नेहरू को पत्र लिखा वे तिब्बत को चीन का अंग मान ले, तो पटेल ने नेहरू से आग्रह किया कि वे तिब्बत पर चीनी का प्रभु प्रभुत्व कतई स्वीकार न करें, अन्यथा चीन भारत के लिए खतरनाक सिद्ध होगा। नेहरू नहीं माने, इसी भूल से चीन ने हमारी सीमा को चालीस हजार वर्ग गज भूमि पर कब्जा कर लिया है। और जो लद्दाख वाला हिस्सा देखते हैं ना, उस समय की बात हो रही है। लेकिन आप देखिए कि उस समय परिस्थिति कुछ और बनी हुई थी, तो गांधी जी या नेहरू को या सरदार पटेल को गाली देने से मुझे लगता है कोई मतलब नहीं है। हाँ, वो भी व्यक्ति ही थे, वो हम सब इंसान ही हैं और इंसान से गलती होती रहती है, ठीक है। तो ये भी है। और आप देखिए कि चाइना की युद्ध में हारने के बाद ही एक तरह से कहते हैं कि सदमा लग चुका था किसे, पंडित Jawaharlal Nehru को, उसी बीच उनकी डेथ हो जाती है। सरदार पटेल की ऐतिहासिक कार्यों में सोमनाथ का मंदिर का पुनर्निर्माण, गांधी स्मारक निधि की स्थापना, कमला नेहरू अस्पताल की रूपरेखा आदि सदैव स्मरण किए जाते थे और किए जाएंगे। आप देखिए लक्षद्वीप समूह को भारत के साथ मिलाने में भी पटेल का महत्वपूर्ण योगदान रहा। इस क्षेत्र के लोग देश की मुख्य धारा से कटे हुए थे, उन्हें भारत की आज़ादी की जानकारी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद मिली थी। हालांकि यह क्षेत्र पाकिस्तान के नज़दीक नहीं था, लेकिन पटेल को लगता था कि इस पर पाकिस्तान दावा कर सकता है। ऐसी स्थिति, किसी भी स्थिति को टालने के लिए पटेल ने लक्षद्वीप में राष्ट्रीय ध्वज फहराने के लिए भारतीय नौसेना का एक जहाज भेजा था। तो ये भी है। तो आपकी Sardar Vallabhbhai Patel की कहानी खत्म होती है। और मुझे लगता है देखिए सभी जो भी हमारे स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं, सबका आप लोगों को सम्मान करना चाहिए। गलती हर किसी से हो गई होगी, चाहे वो नेहरू हों, चाहे गांधी हों, सरदार पटेल, वल्लभ भाई पटेल हों, लेकिन किसी के योगदान को आप लोग नकार नहीं सकते उस गलती की वजह से। Abul Kalam Azad, ये आप देखें 11 नवंबर 1888 से इनका जन्म होता है और 22 फरवरी उन्नीस सौ अंठावन में इनकी डेथ होती है। तो इनके बारे में भी पढ़ लेते हैं हम लोग।
ग्यारह नवंबर अठारह सौ अट्ठासी में जन्म होता है और 22 फरवरी उन्नीस सौ अंठावन को इनकी डेथ हो जाती है। मौलाना अबुल कलाम मुहिउद्दीन अहमद एक मुस्लिम विद्वान और महान स्वतंत्रता सेनानी थे। इनका पूरा नाम भी आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। और उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया। उन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता का समर्थन भी किया और सांप्रदायिकता पर आधारित देश के विभाजन का विरोध भी इन्होंने किया था, अंतिम समय तक करते रहे। स्वतंत्र भारत में आप देखेंगे, स्वतंत्र भारत में वह भारत सरकार में पहले शिक्षा मंत्री थे। उन्हें मौलाना आज़ाद के नाम से जाना जाता है। अरब देशों के पवित्र मक्का में रहने वाला एक भारतीय पिता और अरबी माता के घर में उनका जन्म हुआ था। तेरह साल की आयु में उनका विवाह जुलेखा बेगम से हो गया था और वे देवबंद देवबंदी विचारधारा के करीब थे। उन्होंने कुरान के अन्य भाव रूपों पर लेख भी लिखे। मौलाना आज़ाद एक विद्वान पत्रकार, लेखक, कवि, दार्शनिक थे और इन सबसे बढ़कर अपने समय के धर्म के एक महान विद्वान भी थे। आप सोचिए कि हर हमारा देश का स्वतंत्रता सेनानी महारत हासिल किए हुए थे कई क्षेत्रों में, आप देखिए। और उसके बाद आप देखेंगे महात्मा गांधी की तरह भारत की भिन्न भिन्न जातियों के बीच, विशेष तौर पर हिंदुओं और मुसलमानों के बीच एकता के लिए कार्य करने वाले कुछ महान लोगों में से एक वह एक थे। अपने गुरु की तरह उन्होंने भी जीवन भर दो दुश्मनों, ब्रिटिश सरकार और हमारे राष्ट्र की एकता के विरोधियों का सामना किया। काहिरा की अल अजहर विश्वविद्यालय में उन्होंने शिक्षा प्राप्त की और जो उन्हें उन्हें अनेक गंभीर और गहन ज्ञान का आधार बनी। और परिवार की कोलकाता में बसने पर उन्होंने लिसान उल सिद्ध नामक पत्रिका प्रारंभ की और उन पर उर्दू के दो महान आलोचकों मौलाना शिबली नोमानी और अल्ताफ हुसैन हाली का बहुत प्रभाव था। और आज़ाद ने राजनीति में उस समय प्रवेश किया जब ब्रिटिश शासन ने 1905 में धार्मिक आधार पर बंगाल का विभाजन कर दिया था और मुस्लिम मध्यम वर्ग ने इस विभाजन को समर्थन दिया था, किंतु आज़ाद इस विभाजन के विरोध में थे क्योंकि मुस्लिम आप देखते थे कि इसके पक्ष में थे, लेकिन आप सोचिए जो समझदार थे वो इसके विरोधी थे क्योंकि फूट डालने का काम कर रहे थे अंग्रेज, हम लोग नहीं समझ पा रहे थे। आज़ाद ने स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय भाग लिया। वह गुप्त सभाओं और क्रांतिकारी संगठनों में शामिल हो गए और आज़ाद अरविंद घोष और आप देखेंगे श्याम सुंदर चक्रवर्ती के संपर्क में आए और भी अखंड भारत के निर्माण में लग जाते हैं। और 1912 में अल हिलाल नामक एक उर्दू अखबार का प्रकाशन प्रारंभ किया और इस अखबार में उन्होंने अपने प्रगतिशील विचार, कुशल तर्क और इस्लामी जनश्रुतियों और इतिहास के प्रति अपने दृष्टिकोण को प्रकाशित किया। आखिर सरकार ने अल हिलाल को सन को की दो हजार रुपये और एक दस हजार रुपये की जमानतें जब्त कर ली थी और मौलाना आज़ाद को सरकार के खिलाफ लिखने के जुर्म में बंगाल में बाजार से बंगाल से बाजार बाजार भेज दिया गया था। और आप देखिए कि अगर अंग्रेजों के खिलाफ जो भी लिखता था तो उन पर प्रतिबंध लगा दिया जाता था, उन्हें जेल में उठाकर डाल दिया जाता था।
और आप देखेंगे कि मौलाना के सख्त सशक्त लेखों के बारे में पता था। मौलाना जब रांची की जेल में थे तब गांधी जी ने उनसे मुलाकात करना चाहते थे, लेकिन सरकार ने इसकी स्वीकृति नहीं दी। और उसके तुरंत बाद जनवरी 1920 में रिहा होने के बाद उनकी दिल्ली में हकीम अजमल खां के घर में गांधी जी से भेंट होती है। जेल से बाहर आने पर उन्हें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल किया गया। आंदोलन के नेता के रूप में वे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के संपर्क में आए और गांधी जी के अहिंसक आंदोलन सविनय अवज्ञा आंदोलन के संपर्क में हो, हो गए। उन्होंने 1919 के रॉलेट एक्ट के विरोध में असहयोग आंदोलन को संगठित करने में सक्रिय भूमिका निभाई। और आज़ाद आज़ाद गांधी जी के स्वरूप, स्वदेशी वस्तुओं के प्रयोग और स्वराज जैसी आदर्शों के प्रबल समर्थक भी थे। और 1920 में उन्होंने तिलक और गांधी जी के से मुलाकात की। और मुस्लिम लीग ने जब गांधी जी के सत्याग्रह की निंदा की तो आज़ाद ने हमेशा के लिए मुस्लिम लीग छोड़ दी। और उनकी लोकप्रियता इतनी अधिक थी पैंतीस वर्ष की आयु में 1923 में वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अब तक के सबसे युवा अध्यक्ष भी बन गए थे। और 1931 में धरासन सत्याग्रह के वह प्रमुख आयोजक भी थे। मौलाना आज़ाद ने वर्ष 1935 में मुस्लिम लीग, जिन्ना और कांग्रेस के साथ बातचीत की वकालत की और जिसे राजनीतिक आधार को सुदृढ़ किया जा सके। और जब जिन्ना ने विरोध किया तो मौलाना आज़ाद ने उनकी आलोचना कर उन्हें समझाने में कोई कोताही नहीं बरती। और आप देखिए सन 1938 में आज़ाद ने गांधी जी के समर्थकों और तत्कालीन कांग्रेस अध्यक्ष Subhash Chandra Bose के बीच पैदा हुए मतभेदों में पुल का काम किया, यानी कि समझौता करने का। उन्नीस 1940 में लाहौर में हुए अधिवेशन में पाकिस्तान ने जब मुस्लिम लीग की मांग रखी, पाकिस्तान की मुस्लिम लीग ने मांग रखी, तो मौलाना आज़ाद ने उस उस समय कांग्रेस के रामगढ़ अधिवेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे। और मौलाना आज़ाद ने यह मानने से इनकार कर दिया कि मुस्लिम और हिंदू दो अलग, हिंदुओं के लिए अलग दो राष्ट्र हो सकते हैं। उन्होंने सभी मुसलमानों से हिंदुस्तान में रहने की बात की और 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उन्हें कांग्रेस के मुख्य प्रवक्ता के तौर पर चुना गया था। और स्वतंत्र भारत की अंतिम सरकार में अंतरिम सरकार में आज़ाद शामिल हुए। भारत विभाजन की हिंसा के समय वे सांप्रदायिक सौहार्द बना, बढ़ाने के कार्य कर रहे थे। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को दिन के दिन भारत को आज़ादी मिली। गांधी, नेहरू, सरदार पटेल, मौलाना आज़ाद और दूसरे नेताओं ने उस आज़ादी का भारी मन से स्वागत किया, क्योंकि अखंड भारत उनका सपना साकार नहीं हुआ था, पाकिस्तान अलग हो गया था। और लेकिन चैन की सांस लिए बिना वे सब फौरन ही आधुनिक भारत के निर्माण के काम में जुट गए। वह स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे और उन्होंने 11 वर्षों तक राष्ट्र की नीति का मार्गदर्शन किया था। और भारत के पहले शिक्षा मंत्री बनने पर उन्होंने निःशुल्क शिक्षा, भारतीय शिक्षा पद्धति, उच्च शिक्षा संस्थानों की स्थापना में अत्यधिक कार्य किया। आज भी आप देखिए निःशुल्क शिक्षा नहीं मिल पा रही सभी को, और आप देखिए मिल भी रही है तो किस तरह से सरकारी स्कूल उपलब्ध हैं आप सभी जानते हैं।
गरीब आप देखिए कि सरकारी स्कूलों में अपने बच्चों को पढ़ाने से बेहतर वो घर में बैठा देता है। तो उस समय आप देखिए कि फ्री शिक्षा की बात कह दी गई थी। मौलाना आज़ाद को ही भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी और विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना का श्रेय भी जाता है। वे संपूर्ण भारत में दस प्लस टू प्लस थ्री की समान शिक्षा संरचना के पक्षधर थे, लेकिन अब आप देखते हैं कि बदल चुका है, आपकी नई शिक्षा नीति आ चुकी है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। देखिए दस प्लस दो प्लस तीन का मतलब होता है कि दसवीं तक हो गया, ग्यारहवीं बारहवीं दो साल ये हो गए, और तीन साल आप देखेंगे कोई डिग्री आप लोग लेते हैं, बीए किया तब तीन साल, बीएससी की तब तीन साल, बीकॉम किया तब तीन साल। अब आप देखिए बी कर रहे हैं तो चार साल लग जाते हैं, तो उसी की बात हो रही है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और 12 फरवरी सन उन्नीस सौ अंठावन को हमारे राष्ट्रीय नेता की डेथ हो जाती है। और इन सब से बढ़कर मौलाना आज़ाद भारतीय भारतीय बढ़कर आज़ाद धार्मिक वृत्ति के व्यक्ति होते हुए भी सही अर्थों में भारत की धर्मनिरपेक्ष सभ्यता के प्रतिनिधि थे। मौलाना Abul Kalam Azad के जन्म दिवस 11 नवंबर को हम लोग राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाते हैं। उनकी अगुवाई में 1950 में शुरुआती दशक में संगीत नाटक अकादमी, साहित्य अकादमी, ललित कला अकादमी का गठन किया गया। 1942 में उन्हें मरने के बाद आप देखिए मौलाना को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। और भारत रत्न आप सभी जानते हैं कि हमारा सर्वोच्च पुरस्कार है, उन्नीस सौ चौवन में से शुरू किया गया था। अब बात करते हैं हम लोग कायदे आजम Muhammad Ali Jinnah के बारे में, सबसे विवादास्पद रहे हैं। आपको बता दूं कि आप सोचिए कि उन्नीस सौ सैंतालीस में अलग हुए और आगे 48 में इनकी डेथ हो जाती है। तो कई इतिहासकार कहते हैं कि अगर एक साल और बंटवारा ना होता तो पाकिस्तान अलग करने की नौबत ही ना आती। और आप देखेंगे 25 दिसंबर 1876 को इनका जन्म होता है, 11 सितंबर उन्नीस सौ उन्नीस सौ अड़तालीस को इनकी डेथ हो जाती है। पाकिस्तान के संस्थापक के रूप में जाने जाने वाले Muhammad Ali Jinnah का जन्म 25 दिसंबर 1876 को सिंध प्रांत की कराची जिले के वजीर मैसन में हुआ है। और इनकी डेथ आप देखें 11 सितंबर 1848 को हो गई थी। और इस मुस्लिम लीग के नेता थे जो आगे चलकर पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल भी बने। पाकिस्तान में उन्हें आधिकारिक रूप से कायदे आजम यानी कि महान नेता, बाबा ए कौम यानी राष्ट्रपिता के नाम से जाना जाता है। और भारतीय राजनीति में जिन्ना का उदय 1916 में कांग्रेस के एक नेता के रूप में होता है और जिन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता पर जोर देते हुए मुस्लिम लीग के साथ समझो लखनऊ समझौता करवाया था। पहले शुरुआत में आप देखें काफी एकता की बात करते थे, और जिन्ना मीठीबाई और जिन्ना भाई पुंजा की सात संतानों में सबसे बड़े थे। उनके पिता जिन्ना भाई एक संपन्न गुजराती व्यापारी थे, लेकिन जिन्ना के जन्म के पूर्व वे काठियावाड़ छोड़ सिंध में जाकर बस गए थे। और जिन्ना की मातृभाषा गुजराती थी। बाद में उन्हें, उन्होंने कच्छी, सिंधी और अंग्रेजी भाषा भी सीखी। जिन्ना शुरुआत में कराची के सिंध मदरसा उल इस्लाम में पढ़े और उसके बाद आप देखेंगे कुछ समय के लिए गोकुलदास तेजपाल प्राथमिक विद्यालय बंबई में भी पढ़े वो। उन्होंने बंबई विश्वविद्यालय से ही मैट्रिक पास की और मैट्रिक पास करने के तुरंत बाद ग्राह शिपिंग एंड ट्रेडिंग कंपनी में उन्हें अप्रेंटिस के रूप में काम करने के लिए बुलाया गया। इंग्लैंड जाने से पहले उन्होंने शादी भी कर ली थी, लेकिन वह शादी ज़्यादा दिनों तक नहीं निभी थी। और इंग्लैंड में उन्होंने कानून की पढ़ाई के लिए अप्रेंटिस छोड़ दी और 19 साल की छोटी उम्र में वे वकील बन गए। इसके साथ राजनीतिक, राजनीति में भी उनकी रुचि जागृत हुई और ब्रिटिश संसद में Dadabhai Naoroji के प्रवेश के लिए उन्होंने छात्रों के साथ प्रचार भी किया था। तब तक उन्होंने भारतीयों के साथ हो रहे भेदभाव के खिलाफ संवैधानिक नजरिया अपना लिया था और वे बंबई आ गए और बहुत कम समय में नामी वकील बन जाते हैं। उनकी योग्यता ने Bal Gangadhar Tilak को काफी प्रभावित किया और उन्होंने 1905 में अपने खिलाफ लगे राजद्रोह के मामले में सुनवाई के लिए जिन्ना को ही अपना वकील बनाया था। और जिन्ना ने जिन्ना में कोर्ट में यह तर्क दिया कि अगर भारतीय स्वशासन और स्वतंत्रता की मांग करते हैं तो यह राजद्रोह बिल्कुल नहीं है। इसके बावजूद तिलक को आसाश्रम कारावास की सजा दी गई थी। तो काफी नामचीन वकील थे Muhammad Ali Jinnah. देख लीजिए, पिक्चर भी दिख रही होगी। अठारह सौ छियानवे में जिन्ना भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हो गए थे। तब तक कांग्रेस भारतीय राजनीति का सबसे बड़ा संगठन बन चुका था और सामान्य नरमपंथियों की तरह जिन्ना ने भी उस समय भारत की स्वतंत्रता के लिए कोई मांग नहीं की, बल्कि वे अंग्रेजों से देश में बेहतर शिक्षा, कानून, उद्योग, रोजगार आदि से बेहतर अवसर की मांग करते रहे। उन्हें लगता था कि जो अंग्रेज अपने देश में दे रहे हैं उसी तरह की हमारे यहाँ व्यवस्था भी करेंगे। और जिन्ना साठ सदस्यीय इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के सदस्य बन गए और जिन्ना ने बाल विवाह निरोधक कानून, मुस्लिम वक्फ बोर्ड को जायज बनाने और सांडर्स समिति के गठन के लिए काम किया। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई। 1913 में जिन्ना मुस्लिम लीग में शामिल हो जाते हैं और 1916 में लखनऊ अधिवेशन में की अध्यक्षता भी की इन्होंने। और कांग्रेस लीग का यह साझा मंच स्वशासन और ब्रिटिश शोषकों के विरुद्ध संघर्ष का मंच बना। और 1918 में जिन्ना ने पारसी धर्म की लड़की से दूसरी शादी की। उनके इस अंतर धार्मिक विवाह का पारसी और कट्टरपंथी मुस्लिम समाज में व्यापक विरोध भी हुआ था। और अंत में उनकी पत्नी रत, रत्तीबाई ने इस्लाम कबूल कर लिया था।
जिन्ना का कांग्रेस से मतभेद उसी समय शुरू हो गया था जब 1918 में आप देखें भारतीय राज, राजनीति में महात्मा गांधी का उदय हुआ था। गांधी ने राजनीति में अहिंसात्मक सविनय अवज्ञा और हिंदू मूल्यों को बढ़ावा दिया और गांधी के अनुसार सत्य, अहिंसा और सविनय अवज्ञा को अयोध्या से स्वतंत्रता और स्वशासन पाया जा सकता है, जबकि जिन्ना का मत उनसे अलग ही था। जिन्ना का मानना था कि सिर्फ संवैधानिक संघर्ष से ही आज़ादी पाई जा सकती है। गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया था, जबकि जिन्ना ने इसका खुलकर विरोध भी किया था। और जिन्ना मानते थे कि इससे धार्मिक कट्टरता को बढ़ावा मिलेगा और 1920 में जिन्ना ने कांग्रेस से इस्तीफा भी दे दिया था। इसके साथ ही उन्होंने यह भी चेतावनी दी कि गांधी के जनसंपर्क का सिद्धांत हिंदुओं और मुसलमानों के बीच विभाजन को बढ़ाएगा, कम नहीं करेगा। और आप देखेंगे मुस्लिम लीग का अध्यक्ष बनते ही जिन्ना ने कांग्रेस और ब्रिटिश समर्थकों के बीच विभाजन रेखा खींच दी थी और 1923 में जिन्ना मुंबई से सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के सदस्य भी चुने गए थे और एक कानून निर्माता के रूप में उन्होंने स्वराज पार्टी की मजबूती प्रदान की और 1925 में लॉर्ड रीडिंग ने उन्हें नाइटहुड की उपाधि दी थी। 1927 में साइमन कमीशन के विरोध के समय उन्होंने संविधान के भावी स्वरूप पर हिंदू और मुस्लिम नेताओं से बातचीत भी की थी। और आप देखें 1934 में जिन्ना मुस्लिम लीग का पुनर्गठन किया इन्होंने और 1937 में हुए सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के चुनाव में मुस्लिम लीग ने कांग्रेस को कड़ी टक्कर भी दी और मुस्लिम क्षेत्रों की ज्यादातर सीटों पर इन्होंने कब्जा भी कर लिया था। पहले तो दोनों ने फैसला ली किया कि वे अंग्रेजों से मिलकर मुकाबला करेंगे, लेकिन जिन्ना ने शर्त रखी कि कांग्रेस को मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र और मुस्लिम लीग को भारत के मुसलमानों का प्रतिनिधित्व मान मानना होगा, और जिसे कांग्रेस ने अस्वीकार कर दिया। और कांग्रेस में उस समय कई मुस्लिम नेता थे, इसलिए लीग को भारतीय मुसलमानों का प्रतिनिधि मानना उस उसके लिए आसान नहीं था। आज भी हमारे देश में एक मुस्लिम लीडर हैं, आप देखते हैं कि जो अपने आप को मुस्लिमों का नेता कहते रहते हैं, लेकिन आप सभी जानते हैं कि सभी मुस्लिम उन्हें अपना नेता नहीं मानते हैं। अगर उत्तर प्रदेश में वो चुनाव लड़ने आते हैं तो आप देखते हैं कि उनकी जमानत जब्त हो जाती है। और अगर आप देखिए वो भारत सरकार के सामने मांग रख दें कि हमें मुस्लिमों का लीडर मान लीजिए, तो भारत भारत सरकार नकार देगी। तो यही उस समय भी हुआ। और कांग्रेस के साथ वार्ता विफल होने के बाद जिन्ना को भी यह विचार आया कि मुसलमानों को अपने अधिकारों की रक्षा के लिए एक अलग देश मिलना चाहिए और इसके काम इसके काम नहीं बनेगा इससे। और आगे चलकर जिन्ना का यह विचार बिल्कुल पक्का हो गया, हिंदू मुस्लिम मुसलमानों के लिए दोनों के लिए अलग अलग देश के नागरिक हैं, अंत में उन्हें अलग कर दिया जाए। और 1940 में आप देखेंगे कि लाहौर अधिवेशन में एक प्रस्ताव पारित कर कहा गया कि मुस्लिम लीग का मुख्य उद्देश्य पाकिस्तान का निर्माण है। कांग्रेस ने इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। मौलाना Abul Kalam Azad जैसे नेताओं और जमाते इस्लामी जैसे संगठनों ने इसकी कड़ी निंदा की और जिन्ना ने 1941 में डॉन समाचार पत्र की स्थापना की और जिसके द्वारा उन्होंने अपने विचार का प्रचार प्रसार भी किया। जिन्ना ने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटेन की मदद की और 1942 में उन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन का विरोध भी किया था। तो ये कहानी Muhammad Ali Jinnah की हो गई।
अब बात करते हैं हम लोग किसके बारे में, अब बात करते हैं पंजाब केसरी लाला लाजपत राय के बारे में। लाला लालच लाजपत राय साहब के बारे में, तो इनके बारे में भी आपको याद रखना चाहिए। और आप देखेंगे कि अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस जनवरी अठारह सौ पैंसठ में इनका जन्म होता है और सत्रह नवंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस में इनकी लाहौर में डेथ हो जाती है। भारत भूमि हमेशा से ही वीरों की जननी रही है, इसमें कोई शक नहीं है। भारत के स्वतंत्र स्वतंत्रता संग्राम में ऐसे कई वीर हुए जिन्होंने देश को आज़ादी दिलाने में अपनी जान की भी परवाह नहीं की। और ऐसे ही एक वीर थे शेर ए पंजाब लाला लाजपत राय। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के वह महान सेनानी थे जिन्होंने देश सेवा के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी थी और अपने जीवन का एक एक कतरा देश के नाम कर दिया। और 28 जनवरी अठारह सौ पैंसठ को लाला लाजपत राय का जन्म पंजाब के मोगा जिले में हुआ था। उनके पिता लाला राधा कृष्ण अग्रवाल पेशे से अध्यापक और उर्दू के प्रसिद्ध लेखक थे। प्रारंभ से ही लाला लाजपत राय लेखन और भाषण में बहुत रुचि लेते थे। उन्होंने हिसार और लाहौर में वकालत शुरू की और लाला लाजपत राय को शेर पंजाब का सम्मान सम्मानित संबोधन देकर लोग उन्हें गरम दल का नेता मानते थे। और आप देखेंगे अठारह सौ सत्तानवे से अठारह सौ निन्यानवे में उन्होंने देश में आए अकाल में पीड़ितों की तन मन धन से सेवा की। लाला जी ने स्थानीय लोगों के साथ मिलकर अनेक स्थानों पर अकाल में शिविर लगाकर लोगों की सेवा भी की। तो यहाँ से आप देखिए लोगों के नेता बनना शुरू हुए। और आप देखेंगे कि इसके बाद जब 1905 में बंगाल का विभाजन किया गया तो लाला लाजपत राय ने सुरेंद्रनाथ बनर्जी और बिपिन चंद्र पाल जैसे आंदोलनकारियों के से हाथ मिला लिया। और अंग्रेजों के इस फैसले को की जमकर खिलाफत की, उन्होंने विरोध किया और देश भर में उन्होंने स्वदेशी आंदोलन को चलाने और आगे बढ़ाने की अहम भूमिका भी निभाई। 1914 से 1920 तक लाला लाजपत राय को भारत आने की इजाजत नहीं दी गई। प्रथम विश्व युद्ध में भारत में भारत से सैनिकों की भर्ती के विरोध में थे और गांधी जी इसके पक्ष में थे। अंग्रेजों के जीतने पर उन्होंने यह अपे-, अपेक्षा नहीं की कि वे गांधी जी की भारत स्वतंत्र करने की मांग स्वीकार कर लें। अंग्रेज सरकार जानती थी कि लाला लाल बाल, यानी कि आप देखिए लाल बाल पाल, जिसमें आप देखते हैं लाला लाजपत राय, Bal Gangadhar Tilak और पाल यानी कि बिपिन चंद्र पाल, इतने प्रभावशाली व्यक्ति हैं कि जनता उनका अनुसरण करती है। अंग्रेजों ने अपने को सुरक्षित रखने के लिए जब लाला को भारत नहीं जाने दिया, आने दिया तो वे अमेरिका चले गए। वहीं पर आप देखेंगे यंग इंडिया पत्रिका का उन्होंने संपादन प्रकाशन किया और न्यूयॉर्क में इंडियन इंफॉर्मेशन ब्यूरो की स्थापना की इन्होंने। और इन संस्थानों से इनका संबंध रहा है, जिन पत्रिक पत्रिकाओं पत, आप देखिए अखबारों से इनका संबंध रहा है, उनके बारे में जरूर याद रखा करिएगा, उनसे कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है। इसके अतिरिक्त दूसरी संस्था इंडियन होम रूल की स्थापना की। साल 1920 में जब वो भारत आए तब उनकी लोकप्रियता आसमान पर जा चुकी थी।
और इसी साल कलकत्ता में कांग्रेस के एक विशेष सत्र में वह गांधी जी के संपर्क में आए और असहयोग आंदोलन का हिस्सा बन गए। और लाला लाजपत राय के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन पंजाब में जंगल में आग की तरह फैल गया था और जल्द ही वे पंजाब का शेर और पंजाब केसरी जैसे नामों से पुकारे जाने लगे थे। और लाला जी ने अपने सर्वोच्च बलिदान साइमन कमीशन के समक्ष दिया और तीस अक्टूबर तीस अक्टूबर 1928 को इंग्लैंड के प्रसिद्ध वकील सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में एक सात सदस्यीय आयोग लाहौर आया और उन उसके सभी सदस्य अंग्रेज थे। भारत को कोई भी उसमें सदस्य शामिल नहीं किया गया था, इसलिए विरोध किया जा रहा था। पूरे भारत में भी इसका कमीशन का विरोध हुआ। लाहौर में भी ऐसा ही करने का निर्णय लिया गया। साइमन कमीशन का विरोध करते हुए उन्होंने अंग्रेजों वापस जाओ का नारा दिया Lala Lajpat Rai ने, और कमीशन का डटकर विरोध किया। और इसके जवाब में अंग्रेजों ने उन पर लाठीचार्ज की और अपने ऊपर प्रहार होते प्रहार के बाद उन्होंने कहा था, उनके शरीर पर लगी एक एक लाठी अंग्रेजी साम्राज्य के लिए कफन साबित होगी। और ये ऐसा आगे हुआ भी। और Lala Lajpat Rai ने अंग्रेजी साम्राज्य का मुकाबला करते हुए अपने प्राणों की बाजी लगाई और पुलिस की लाठियों और चोट की वजह से 17 नवंबर 1928 को उनकी डेथ हो गई, देहांत हो गया। और देश ने लाला लाजपत के रूप में एक ऐसा नेता खो दिया जो देखिए, जो न सिर्फ युवाओं को संगठित कर सकने में माहिर थे, बल्कि उनसे काम निकालने के सभी गुण थे। जैसे वह गरम दल के होने के बाद भी गांधी जी के प्रिय थे, शांति और शक्ति दोनों से वह काम निकालना चाहते थे। लेकिन उनकी शहादत बर्बाद नहीं गई और ना ही उनके कातिल अधिक दिन तक जी पाए। उनकी मृत्यु एक महीने बाद 17 दिसंबर 1928 को ब्रिटिश पुलिस अफसर सैंडर्स को राजगुरु, सुखदेव और भगत सिंह ने गोली से उड़ा दिया था। तो आप सोचिए, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को भी देखिए, इस तरह से वो पूरा बदला ले रहे हैं, समझ रहे हैं आप। अब हम लोग शहीद भगत सिंह के बारे में बात कर लेते हैं। और इनका जन्म क्या होता है? 28 दिसंबर 1907 में होता है और कम ही उम्र में आप देखेंगे ये शहीद हो जाते हैं 23 मार्च 1931 को। सरदार भगत सिंह का नाम अमर शहीदों में सबसे प्रमुख रूप से लिया जाता है। और भगत सिंह का जन्म 28 सितंबर 1907 को पंजाब के जिला लायलपुर में बंगा गांव, जो अभी पाकिस्तान में पड़ता है, कि एक देशभक्त सिख परिवार में हुआ था और जिसका अनुकूल प्रभाव उन पर भी पड़ा। उनके पिता का नाम सरदार किशन सिंह और माता का नाम विद्यावती कौर था। एक बात और आपको बता दूं, अब देखिए इन्हीं भगत सिंह के बारे में मैं बात कर रहा था कि आप देखिए इन्हें किन किन नामों से नवाजा गया अंग्रेजों के द्वारा। देशद्रोही कहा गया, आतंकवादी कहा गया, लेकिन आज आप देखिए कि हम लोग उन्हें मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं, उनका सम्मान करते हैं। तो देखिए आज के समय में अगर आप लोग लोगों की बातें करें, सरकार की बातें करें, तो इस हिसाब से कभी भी इतिहास में आपको सम्मान नहीं मिल सकता है। आप जो सही लगता है, इतिहास की दृष्टि से जो अच्छा लगता है वो काम करिए।
और यह एक सिख परिवार था और जिसने आर्य समाज के विचार को अपना लिया था। उनके परिवार पर आर्य समाज या महर्षि दयानंद की विचारधारा का गहरा प्रभाव पड़ा था। भगत सिंह के जन्म के समय उनके पिता सरदार किशन सिंह, उनके दो चाचा अजीत सिंह और स्वर्ण सिंह अंग्रेजों के खिलाफ होने के कारण जेल में भी बंद थे। और आप देखें भगत सिंह के जन्म के बाद उनकी दादी ने उनका नाम भागो वाला रखा था, जिसका मतलब है अच्छे भाग्य वाला। और बाद में उन्हें भगत सिंह का कहा जाना जाने लगा था। वह चौदह वर्ष की आयु में ही पंजाब की क्रांतिकारी संस्थाओं में कार्य करने लगे थे और डीएवी स्कूल से उन्होंने नौवीं की परीक्षा उत्तीर्ण की। 1923 में इंटरमीडिएट की परीक्षा पास करने के बाद उन्हें विवाह बंधन में बांधने की तैयारी होने लगी थी। वह लाहौर से भागकर कानपुर आ जाते हैं। फिर देश की आज़ादी के संघर्ष में ऐसे रमे कि पूरा जीवन ही देश को समर्पित कर दिया इन्होंने। और भगत सिंह ने देश की आज़ादी के लिए जिस साहस के साथ शक्तिशाली ब्रिटिश सरकार का मुकाबला किया तो वह युवकों के लिए हमेशा ही एक बड़ा आदर्श बना रहेगा। आज भी आप देखिए युवा उन्हें मानते भी हैं। एक बात और आपको बता देते हैं, देखिए भगत सिंह एक परिवार में, क्रांतिकारी परिवार में जन्म लेते हैं। स्वाभाविक सी बात रहती है कि जिस तरह से परिवार का माहौल रहता है तो वो देखने को मिलता है। भगत सिंह को हिंदी, उर्दू, पंजाबी और अंग्रेजी के अलावा बंगला भी आती थी और उन्होंने बटुकेश्वर दत्त से सीखी थी। और उन्होंने भारतीय समाज में भाषा, जाति और धर्म के कारण आई दूरियों पर दुख व्यक्त भी किया था। और उन्होंने समाज के कमजोर वर्ग पर किसी भारतीय के प्रहार को भी उसी शक्ति से सोचा जितना कि किसी अंग्रेज के द्वारा किए गए अत्याचार को। उनका विश्वास था कि उनकी शहादत से भारतीय जनता और उग्र हो जाएगी, लेकिन जब तक वह जिंदा रहेंगे ऐसा नहीं हो पाएगा। इसी कारण उन्होंने मौत की सजा सुनाने के बाद भी माफी माना, माफीनामा लिखने से साफ मना कर दिया था। आप समझ रहे हैं, फांसी स्वीकार कर ली लेकिन माफी मांगने का कोई गुंजाइश ही नहीं थी, कोई बात ही नहीं थी। और इसीलिए आप देखिए कि आज हमारे लिए वो आइडियल बने हुए हैं। वरना सोचिए आप लोग की माफ़ी मांग लेते तो आज हम लोग क्या कहते हैं उनके बारे में, जिस तरह से सिंधिया के बारे में हम लोग लिखते हैं और इतिहास में पढ़ते हैं। अमृतसर में 13 अप्रैल 1919 को हुए जलियांवाला बाग हत्याकांड में भगत सिंह की सोच पर इतना गहरा प्रभाव पड़ा था कि लाहौर के नेशनल कॉलेज की पढ़ाई की छोड़कर भगत सिंह ने भारत की आज़ादी के लिए नौजवान भारत सभा की स्थापना की थी। और 1920 के महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन से प्रभावित होकर 1921 में भगत सिंह ने स्कूल छोड़ दिया था। और असहयोग आंदोलन में प्रभावित छात्रों के लिए Lala Lajpat Rai ने लाहौर में नेशनल कॉलेज की स्थापना की थी और इसी कॉलेज में भी भगत सिंह ने प्रवेश लिया और पंजाब नेशनल कॉलेज में उनकी देशभक्ति की भावना फलने फूलने लगी। और इसी कॉलेज में ही यशपाल, भगवती चरण, सुखदेव, तीर्थराम, झंडा सिंह आदि क्रांतिकारियों से संपर्क हुआ इनका। और कॉलेज में एक नेशनल नाटक क्लब भी था और इसी क्लब के माध्यम से भगत सिंह ने देशभक्तिपूर्ण नाटकों में अभिनय भी किया। काकोरी कांड में रामप्रसाद बिस्मिल सहित चार क्रांतिकारियों को फांसी व चौदह अन्य को कारावास की सजा से भगत सिंह इतने ज्यादा बेचैन हो गए थे कि चंद्रशेखर आजाद के साथ उनकी पार्टी हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के सदस्य बन गए थे, मेंबर बन गए थे। इसके बाद भगत सिंह ने राजगुरु के साथ मिलकर 17 दिसंबर 1928 को लाहौर में सहायक पुलिस अधीक्षक रहे अधिकारी जेफी सैंडर्स की हत्या कर दी थी। और आप देखेंगे कि इस कार्रवाई में क्रांतिकारी चंद्रशेखर आजाद ने उनकी पूरी सहायता की थी। और उन्हीं दिनों अंग्रेज सरकार ने दिल्ली की असेंबली में पब्लिक सेफ्टी बिल और ट्रेड डिस्प्यूट बिल लाने की तैयारी की थी और वे बहुत ही दमनकारी कानून थे और सरकार इन्हें पास करना, करने का फैसला कर चुकी थी। और शासकों का इस बिल को कानून बनाने के पीछे उद्देश्य था कि जनता में क्रांति का जो बीज पनप रहा है उसे अंकुरित होने से पहले ही समाप्त कर दिया जाए। इसके बाद भगत सिंह ने अपने क्रांतिकारी साथी बटुकेश्वर दत्त के साथ मिलकर अलीपुर रोड दिल्ली स्थित ब्रिटिश भारत की तत्कालीन सेंट्रल असेंबली के सभागार में 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को अंग्रेज सरकार को जगाने के लिए बम और पर्चे फेंके थे। और इस बम को फेंकने का उद्देश्य उनका किसी को मारना नहीं था, ठीक है, जगाना था, अपनी ओर एक तरह से ध्यान उनका आकर्षित करना था। बम फेंकने के बाद वहीं पर उन दोनों ने अपनी गिरफ्तारी दे दी थी। इसके बाद लाहौर षड्यंत्र के इस मुकदमे में भगत सिंह को और उनके अन्य साथियों जैसे राजगुरु और सुखदेव को 23 मार्च 1931 को एक साथ फांसी पर लटका दिया गया था। ये तीनों नाम एक साथ आप लोग याद रखिएगा, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, क्योंकि कई बार आप देखते हैं कि आपके एग्जाम में पूछ लेता है कि आप देखिए भगत सिंह, सुखदेव और इनके साथ एक कौन से साथी थे जिन्हें फांसी दी गई थी 23 मार्च 1931 को, तो याद रखिएगा। और अपनी फांसी से पहले भगत सिंह ने अंग्रेज सरकार को एक पत्र लिखा था जिसमें कहा था कि उन्हें अंग्रेजी सरकार के खिलाफ भारतीयों की युद्ध का प्रतीक एक युद्धबंदी समझा जाए, फांसी देने देने के बजाय गोली से उड़ा दिया जाए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। भगत सिंह की शहादत से न केवल अपने देश की स्वतंत्रता संघर्ष को गति मिली, बल्कि नवयुवकों के लिए भी वह प्रेरणा स्रोत बने। वह देश के समस्त शहीदों के सिरमौर बन गए। आज भी सारा देश उनके बलिदान को बड़ी गंभीरता व सम्मान से याद रखता है। और आप सभी जानते भी हैं, हमारे देश में नहीं दुनिया भर के आइडल हैं वो युवाओं के। अब बात आती है Swami Vivekananda की, इनके बारे में बात कर लेते हैं। स्वामी इंडियन फिलोसफर भी थे। 22 जनवरी अठारह में कोलकाता में इनका जन्म होता है और 4 जुलाई 1902 में बेलूर मठ में इनकी डेथ हो गई थी। तो Swami Vivekananda एक युवा संन्यासी के रूप में भारतीय संस्कृति की सुगंध विदेशों में बिखेरने वाले साहित्य, दर्शन और इतिहास के प्रकांड विद्वान थे, पंडित थे एक तरह से प्रकांड। और विवेकानंद जी का मूल नाम नरेंद्र नाथ दत्त था। ये भी कई बार आप देखते हैं कि पूछ लेता है कि इनका मूल नाम क्या था, नरेंद्र नाथ दत्त, ठीक है, युगांतिक युगांतकारी आध्यात्मिक गुरु और जिन्होंने हिंदू धर्म को गतिशील और व्यवहारिक बनाया और मजबूत सभ्यता के निर्माण के लिए आधुनिक मानव से पश्चिमी विज्ञान व भौतिकवाद को भारत की आध्यात्मिक संस्कृति से जोड़ने का आग्रह भी किया। कलकत्ता के एक कुलीन परिवार में जन्मे नरेंद्र नाथ चिंतन, भक्तिवाद, तार्किकता, भौतिक और बौद्धिक श्रेष्ठता के साथ साथ संगीत की प्रतिभा का भी एक विलक्षण सहयोग थे। और Swami Vivekananda का जन्म 12 जनवरी अठारह में कलकत्ता में हुआ था। और बचपन से ही आप देखेंगे नरेंद्र ने में आध्यात्मिक विपासा थी और सन अठारह सौ चौरासी में पिता की मृत्यु के पश्चात परिवार के भरण पोषण का भार भी उन्हीं पर पड़ा था। और Swami Vivekananda गरीब परिवार के थे और दुर्लभ आर्थिक स्थिति में स्वयं भूखे रहकर अतिथियों के सत्कार की गौरव गाथा उनके जीवन का उज्जवल अध्याय है। नरेंद्र की प्रतिभा अभूत अपूर्व थी। उन्होंने बचपन में ही दर्शनों का अध्ययन कर लिया। ब्रह्मा समाज में ही वे गए और जहां उनकी जिज्ञासा शांत ना हुई और प्रखर बुद्धि साधना में समाधान ना पाकर नास्तिक हो चली। और अठारह में आप देखेंगे 16 वर्ष की आयु में उन्होंने कलकत्ता में प्रवेश परीक्षा पास की। और उसके बाद आप देखेंगे कि अपने शिक्षा काल में वे सर्वाधिक लोकप्रिय और जिज्ञासु छात्र थे और किंतु हार्वर्ड स्पेंसर के नास्तिकवाद का उन पर पूरा प्रभाव पड़ा। उन्होंने स्नातक उपाधि प्राप्त की और ब्रह्मा समाज में शामिल हो गए, जो हिंदू धर्म में सुधार लाने और उसे आधुनिक बनाने का प्रयास कर रहा था ब्रह्मा समाज। और युवावस्था में उन्हें पश्चात दार्शनिकों के निरीश्वर भौतिकवाद और ईश्वर के अस्तित्व में दृढ़ भारतीय विश्वास के कारण गहरे द्वंद्व से गुजरना पड़ा। और इसी समय उनकी भेंट अपने गुरु रामकृष्ण से हुई और जिन्होंने पहले उन्हें विश्वास दिलाया कि ईश्वर वास्तव में है और मनुष्य ईश्वर को पा सकता है। रामकृष्ण ने सर्वव्यापी परम सत्य के रूप में ईश्वर की ये जिज्ञासा युवाओं में रहती है कि ईश्वर है या नहीं। ईश्वर की सर्वोच्च अनुभूति पाने में नरेंद्र का मार्गदर्शन भी किया हो और उन्हें शिक्षा दी। सेवा कभी दान नहीं बल्कि सारी मानवता में निहित ईश्वर की सचेतन आराधना होनी चाहिए। यह उपदेश विवेकानंद के जीवन का प्रमुख दर्शन बन गया। और 25 वर्ष की अवस्था में नरेंद्र दत्त ने का, कासा कासाय वस्त्र धारण किए और पैदल ही पूरे भारत की यात्रा की। रामकृष्ण की मृत्यु के बाद उन्होंने स्वयं ही हिमाचल में चिंतन रूपी आनंद सागर में डुबाने की चेष्टा की, लेकिन जल्द ही वह इसे त्याग कर भारत की कारुणिक निर्धनता से साक्षात्कार करने और देश के पुनर्निर्माण के लिए समूचे भारत में भ्रमण पर निकल गए। उनकी यह महान यात्रा कन्याकुमारी से समाप्त हुई और जहां ध्यानमग्न विवेकानंद को यह ज्ञान प्राप्त हुआ कि राष्ट्रीय पुनर्निर्माण की ओर रुझान वाले नए भारतीय बैरागियों और सभी आत्माओं, विशेषकर जनसाधारण की सुप्त दिव्यता के कारण जागरण से ही इस मृतप्राय देश में प्राणों का संचार किया जा सकता है।
और भारत के पुनर्निर्माण के प्रति उनके लगाव ने उन्हें अंततः अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में धर्म संसद में जाने के लिए प्रेरित किया। और आप देखिए कि जब इन्होंने भाग लिया शिकागो की धर्म संसद में अठारह सौ तिरानवे में, तो आप देखिए दुनिया भर ने इन्हें सुना और वहां से चर्चा में आया दुनिया भर में। और जहां वह बिना आमंत्रण के गए थे और परिषद में उनके प्रवेश की अनुमति मिलनी ही कठिन हो गई थी और उनको समय ना मिले इसका भरपूर प्रयत्न भी किया गया था। एक अमेरिकी प्रोफेसर के प्रयास से ही किसी प्रकार समय मिला और 11 सितंबर सन अठारह सौ तिरानवे को उस दिन उनके अलौकिक तत्वाधान ने पश्चात जगत को चौंका दिया। अमेरिका ने स्वीकार कर लिया कि वस्तुतः भारत ही जगत गुरु था और रहेगा। Swami Vivekananda ने वहां भारत और हिंदू धर्म की भव्यता स्थापित करके जबरदस्त प्रभाव छोड़ा और विवेकानंद ने वहां एकत्रित लोगों को सभी मानव की अनिवार्य दिव्यता की प्राचीन वेदांतिक संदेश और सभी धर्मों में निहित एकता से परिचित कराया। और आप देखेंगे सन अठारह सौ छियानवे तक वे अमेरिका रहे और उन्हीं का व्यक्तित्व था कि जिससे जिसने भारत और हिंदू धर्म के गौरव को प्रथम बार विदेशों में जागृत किया। और पांच वर्षों से अधिक समय तक उन्होंने अमेरिका के विभिन्न नगरों, लंदन और पेरिस में व्यापक व्याख्यान किए। उन्होंने जर्मनी, रूस, पूर्वी यूरोप की भी यात्राएं की। हर जगह उन्होंने वेदांत के दर्शन का प्रचार किया, प्रसार किया। और अठारह सौ संतानवे में जब विवेकानंद भारत लौटे तो राष्ट्र ने अभूतपूर्व उत्साह के साथ उनका स्वागत किया। उनके द्वारा दिए गए वेदांत मानवतावादी, गतिशील और प्रायोगिक संदेश ने हजारों लोगों को प्रभावित भी किया। और Swami Vivekananda ने सदियों के आलस्य को त्यागने के लिए भारतीयों को प्रेरित किया और उन्हें विश्व नेता के रूप में नए आत्मविश्वास के साथ उठ खड़े होने और दलितों, महिलाओं को शिक्षित करने, उनके उत्थान के माध्यम से देश के को ऊपर उठाने का संदेश भी दिया। अरविंद अरविंदो घोष और आप देखेंगे कि Subhash Chandra Bose, सर जमशेद जी टाटा, Rabindranath Tagore, महात्मा गांधी जैसे महान व्यक्तियों ने Swami Vivekananda को भारत की आत्मा को जागृत करने वाला और भारतीय राष्ट्रवाद की मसीहा के रूप में देखा। और विवेकानंद सार्वभौमिकता के मसीहा के रूप में उभरे। और Swami Vivekananda पहले अंतर्राष्ट्र अंतर्राष्ट्रवादी थे और जिन्होंने लीग ऑफ नेशंस के जन्म से पहले वर्ष अठारह सौ संतानवे में अंतर्राष्ट्रीय संगठनों, गठबंधनों और कानूनों का आह्वान किया था और जिससे राष्ट्रों के बीच समन्वय स्थापित किया जा सके। और विवेकानंद ने 1 मई अठारह सौ संतानवे में कलकत्ता में रामकृष्ण मिशन और 9 दिसंबर अठारह सौ अंठानवे को कलकत्ता के निकट गंगा नदी के किनारे बेलूर बेलूर में रामकृष्ण मठ की स्थापना की थी। उनके अंग्रेजी अनुयायी कैप्टन सर्वियर और उनकी पत्नी ने हिमालय में अठारह सौ निन्यानवे में मायावती अद्वै अद्वैत आश्रम खोला था। इसे सार्वभौमिक चेतना के अद्वैत दृष्टिकोण के एक अद्वितीय संस्थान के रूप में शुरू किया गया था और विवेकानंद की इच्छा अनुसार इसे उनके पूर्वी और पश्चिमी अनुयायियों का सम्मेलन केंद्र बनाया गया। और विवेकानंद ने बेलूर में एक दृश्य प्रतीक के रूप में अब सभी प्रमुख धर्मों के वास्तुशास्त्र के समन्वय पर आधारित रामकृष्ण मंदिर के भावी आकार की रूपरेखा भी बनाई थी, जिसे उन्नीस सौ सैंतीस में उनके साथी शिष्यों ने पूरा किया था। योग, राजयोग और ज्ञान योग जैसे ग्रंथों की रचना करके विवेकानंद ने युवा जगत को एक नई राह भी दिखाई थी।
और जिसका प्रभाव जनमानस पर युगों युगों तक छाया रहेगा। उन्हें दमा और शर्करा के अतिरिक्त अन्य शारीरिक व्याधियां ने घेर रखा था। और 4 जुलाई आप देखेंगे 1902 को बेलूर में रामकृष्ण मठ में उन्होंने ध्यानमग्न अवस्था में महासमाधि धारण कर प्राण त्याग दिए थे। उनके शिष्यों और अनुयायियों ने उनकी स्मृति में वहां एक मंदिर बनवाया। समूचे विश्व में विवेकानंद और उनके गुरु रामकृष्ण के संदेशों के प्रचार के लिए 130 से अधिक केंद्रों की स्थापना भी की गई। भारत में Swami Vivekananda के जन्म दिवस को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं, तो ये भी आप लोग जरूर याद रखिएगा, युवा दिवस के रूप में मनाते हैं उन्हें मानने के लिए एक तरह से। कब? 12 जनवरी को हम लोग युवा दिवस मनाते हैं ना, इन्हीं के जन्मदिन पर। अब बात करते हैं Dadabhai Naoroji के बारे में। किसके? Dadabhai Naoroji के बारे में। और आप देखेंगे कि इनका जन्म 4 सितंबर 1825 में होता है और 30 जून, कब? 30 जून को आप देखेंगे कि 1917 में मुंबई में इनकी डेथ हो गई थी। और कई बार आप देखते हैं कि डेटें गलत हो जाती हैं, तो आप लोग थोड़ा सुधार लिया करिएगा, ठीक है। कई बार क्या होता है कि छप जाती हैं, और वैसे तो कोशिश यही रहती है कि गलत ना बताया जाए, जहाँ तक मुझे मालूम है। अब मुझसे भी कहीं गलती हो गई। भारतीय राजनीति के पितामह कहते हैं आप लोग इन्हें, Dadabhai Naoroji को। और भारतीय राजनीति के पितामह कहे जाने वाले प्रख्यात राजनेता, उद्योगपति, शिक्षाविद और विचारक Dadabhai Naoroji ने ब्रिटिश उपनिवेश के प्रति बुद्धिजीवी वर्ग के सम्मोहन के बीच उनकी स्याह सच्चाई को सामने रखने के साथ ही कांग्रेस के लिए राजनीतिक जमीन भी तैयार की थी। और Dadabhai Naoroji का जन्म 4 सितंबर 1825 को मुंबई के एक गरीब पारसी परिवार में हुआ था। जब दादा भाई 4 वर्ष के थे तब उनके पिता का देहांत हो गया था। उनकी मां ने निर्धनता में बेटे का की उच्च शिक्षा दिलाई। उच्च शिक्षा प्राप्त करने करके दादा भाई नर-, दादा भाई लंदन की यूनिवर्सिटी कॉलेज में पढ़ाने लगे और लंदन में उनके घर पर वहां पढ़ने वाले भारतीय छात्र आते जाते रहते थे। उनकी गांधी जी भी एक थे। और मात्र आप देखेंगे अट-, 25 वर्ष की उम्र में एल्फिनस्टोन इंस्टीट्यूट में लीडिंग प्रोफेसर के तौर पर नियुक्त होने वाले पहले भारतीय बने थे। तो आप देखिए भारत में ही नहीं दूसरे देशों में भी झंडा गाड़ रहे हैं हमारे लोग। देखिए पिक्चर भी दिख रही होगी एक आपको। और नौरोजी ने वर्ष अठारह सौ बानवे में हुए ब्रिटेन के आम चुनाव में लिबरल पार्टी के टिकट पर फिन्सबरी सेंट्रल से जीतकर भारतीय मूल के पहले ब्रितानी सांसद भी बने थे। नौरोजी ने भारत में कांग्रेस की राजनीति का आधार तैयार किया। उन्होंने कांग्रेस के पूर्ववर्ती संगठनों ईस्ट इंडिया एसोसिएशन के गठन में मदद भी की थी। बाद में अठारह सौ छियासी में वह कांग्रेस के अध्यक्ष भी बने। उस वक्त उन्होंने कांग्रेस की दिशा तय करने में अहम, अहम भूमिका भी निभाई थी। नौरोजी Gopal Krishna Gokhale और महात्मा गांधी के सलाहकार भी थे। और आपको मालूम होगा कि गोपाल, गो, Gopal Krishna Gokhale महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु भी थे।
उन्होंने 1855 तक बंबई में गणित और दर्शन के प्रोफेसर के रूप में काम किया। बाद में वह कामा एंड कंपनी में साझेदार बनने के लिए लंदन गए और अठारह सौ उनसठ में उन्होंने नौरोजी एंड कंपनी के नाम से कपास का व्यापार शुरू किया और कांग्रेस के गठन से पहले वह सर सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा स्थापित इंडियन नेशनल एसोसिएशन के सदस्य भी रहे थे और यह संगठन बाद में कांग्रेस में विलीन हो गया था और उन्होंने 1806 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। उनकी महान कृति poverty and un-British rule in India राष्ट्रीय आंदोलन की बाइबल कही जाती है और वे महात्मा गांधी के प्रेरणा स्रोत भी थे और उन्होंने शिक्षा के विकास और सामाजिक उत्थान और परोपकार के लिए बहुत सी संस्थाओं को प्रोत्साहन करने में योगदान दिया था और वे प्रसिद्ध साप्ताहिक रस्त गुफ्तार के संपादक भी थे और वे अन्य कई जर्नल से भी जुड़े रहे और वे सामाजिक कार्यों में भी रुचि लेते थे। और अठारह सौ छियासठ में लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना करके ब्रिटिश शासन का सर्वप्रथम आर्थिक विश्लेषण प्रस्तुत करने वाले दादा नौरोजी का नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक सदस्यों में अग्रगण्य है। और आप देखेंगे अठारह सौ चौरासी से 1907 के बीच कांग्रेस में नरमपंथी या उदारवादी नेताओं का बोलबाला था। सुरेंद्रनाथ बनर्जी, Dadabhai Naoroji, मदन मोहन मालवीय, Gopal Krishna Gokhale, के टी तेलंग, फिरोज शाह मेहता आदि शांतिपूर्ण तरीके से मांगे मनमाने के लिए प्रयास कर रहे थे। और अंग्रेजों की दासता से मुक्ति दिलाने इन सभी नेताओं का एकमात्र लक्ष्य था। और दादा भाई ने यह मांग उठाई कि इंग्लैंड की पार्लियामेंट में कम से कम एक भारत भारतीय के लिए भी सीट सुनिश्चित होनी चाहिए। और उनकी प्रखर प्रतिभा से प्रभावित और अखंड तर्कों से पराजित होकर अंग्रेजों ने उनकी मांग भी मान ली थी और उन्हें ही इंग्लैंड की पार्लियामेंट में भारतीयों का प्रतिनिधित्व करने के लिए चुना गया था। उन्होंने बड़ी सूझबूझ से अपने इस दायित्व का निर्वहन भी किया था। और देश और समाज की सेवा के लिए समर्पित Dadabhai Naoroji नरमपंथी नेताओं के तो आदर्श थे ही, लोकमान्य Bal Gangadhar Tilak जैसे गर्मपंथी नेता भी इन्हें प्रेरणा स्रोत मानते थे। और तिलक ने दादा भाई के साथ रहकर वकालत का व्यवहारिक ज्ञान भी प्राप्त किया था। अठारह सौ अड़सठ में सर्वप्रथम Dadabhai Naoroji ने ही अंग्रेज अंग्रेजों द्वारा भारत के धन निकासी सिद्धांत की ओर सभी भारतीयों का ध्यान भी आकृष्ट किया था। ये पूछ लेता है धन की निकासी का सिद्धांत किसने दिया था? Dadabhai Naoroji ने। उन्होंने 2 मई अठारह सौ सड़सठ को लंदन में आयोजित ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की बैठक में अपने पत्र, जिसका शीर्षक था इंग्लैंड डेप्ट टू इंडिया, को पढ़ते हुए पहली बार धन के बहिर्गमन के सिद्धांत को प्रस्तुत किया था। उन्होंने कहा था कि भारत का धन ही भारत से बाहर जाता है और फिर धन भारत को पुनः ऋण के रूप में दिया जाता है, जो आप देखते थे उस समय अंग्रेज कर भी रहे थे, और जिसके लिए उसे और धन ब्याज के रूप में चुकाना पड़ता है। यह सब एक दुष्चक्र था और जिसे तोड़ना कठिन था। उन्होंने अपनी पुस्तक poverty and and un-British rule in India में प्रति व्यक्ति वार्षिक आय का अनुमान बीस रुपये लगाया था उस समय। और इस पुस्तक के बारे में याद रखिएगा, ठीक है, Dadabhai Naoroji की है, ठीक है।
किसकी? Dadabhai Naoroji की है। और इसके अतिरिक्त उन, उनकी अन्य पुस्तक जिसमें उन्होंने धन के निष्कासन सिद्धांत का की व्याख्या की, the wants and means of India, the on the commerce of India, ये भी उन्हीं से जुड़ी हुई थी। Dadabhai Naoroji के अनुसार धन का वर, धन का बहिर्गमन समस्त बुराइयों की जड़ है और भारतीय निर्धनता का मुख्य कारण भी है। Dadabhai Naoroji ने धन निष्कासन को अनिष्टों का अनिष्ट भी संज्ञा दी थी। अब हमारे यहाँ से पैसा ले जा रहे हैं, वहाँ आप देखिए वहाँ से ऋण के रूप में हमें ही दे रहे हैं। दादा भाई के बीच में इंग्लैंड जाते रहे और परंतु स्वास्थ्य ठीक ना होने के कारण वे प्रायः स्वदेश में रहे। बानवे वर्ष की उम्र में 17 जून 1917 को मुंबई में उनकी देहांत हो गया था, उनकी डेथ हो गई थी। वे भारत में राष्ट्रीय भावनाओं के जनक थे और उन्होंने देश के स्वराज की नींव भी डाली थी। Dadabhai Naoroji की कहानी हो जाती है। अब बात करते हैं Gopal Krishna Gokhale साहब के बारे में। किसके? Gopal Krishna Gokhale के बारे में। ये आप देखिए कि Dadabhai Naoroji, इनका 10 जून को नहीं, यहाँ 30 जून आप लोग सुधार कर लीजिएगा, क्योंकि कई जगह आप देखते हैं कि इनकी 10 जून लिखा होता है तो कई लोग 10 जून को ही मान लेते हैं। 30 जून है यहाँ, ठीक है, मैंने कई किताबों में सर्च करके देखा है, 30 जून है यहाँ, ठीक है। 30 जून 1917 को इनकी डेथ हुई थी मुंबई में। अरे गलत छप जाता है, कई किताबें उसे ही सही मानने लगती हैं। Gopal Krishna Gokhale. अब आप देखिए कि इनका जन्म 9 मई 1866 में होता है और 19 फरवरी 1915 में इनकी डेथ हो जाती है। ये पिक्चर भी आप लोगों को दिखाई दे रही होगी। Gopal Krishna Gokhale भारत के स्वतंत्रता सेनानी, समाजवादी, समाजसेवी, विचारक और सुधारक के रूप में हमेशा जाने जाते रहेंगे। और आप देखेंगे कि 9 मई 1866 को जन्मे गोखले ने 19 फरवरी 1915 को दुनिया को अलविदा कह दिया था। और वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में सबसे प्रसिद्ध नरमपंथी थे। और आप देखेंगे कि वित्तीय मामलों की अद्वितीय समझ और उस पर आधिकारिक पूर्वक अधिकार पूर्वक बहस करने की क्षमता उन्हें भारत का ग्लैड स्टोन कहा जाता है। किसे? Gopal Krishna Gokhale को। और यहाँ तक कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने उन्हें अपना राजनीतिक गुरु भी माना था। और गांधी जी को इन्हीं ने सलाह दी थी कि आप सबसे पहले भारत आए हैं तो पूरे देश की यात्रा करिए, घूमिए, समझिए लोगों को। तो ये भी याद रखिएगा, Gopal Krishna Gokhale साहब गांधी जी के राजनीतिक गुरु। ब्रिटिश राज के विरुद्ध चले भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान उत्कृष्ट सामाजिक और राजनीतिक नेता के रूप में अपनी पहचान स्थापित करने वाले Gopal Krishna Gokhale का जन्म 9 मई 1866 को तत्कालीन बम्बई प्रेसिडेंसी के अंतर्गत महाराष्ट्र के रत्ना जिले में हुआ था।
एक गरीब ब्राह्मण परिवार से संबंधित होने के बावजूद गोखले की दीक्षा, शिक्षा दीक्षा अंग्रेजी भाषा में हुई ताकि आगे चलकर वह ब्रिटिश राज के एक क्लर्क के पद को प्राप्त कर सकें। और अठारह सौ चौरासी में एल एल्फिस्टन कॉलेज से स्नातक की उपाधि इन्होंने ली और साथ ही गोखले का नाम उस भारत उस भारतीय पीढ़ी में शुमार हो गया जिसने पहली बार विश्वविद्यालय की शिक्षा प्राप्त की थी। स्नातक होने के बाद Gopal Krishna Gokhale New English School Pune में अंग्रेजी के अध्यापक नियुक्त हुए। और अंग्रेजी भाषा से निकटता होने के कारण Gopal Krishna Gokhale John Stuart Mill और एडमंड बर्कर के राजनीतिक विचारों में काफ़ी प्रभावित हुए। और आप देखेंगे हालांकि गोखले बे, बेहिचक अंग्रेज अंग्रेजी शासन के विरुद्ध अपनी आवाज़ उठाते रहे हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने आजीवन अंग्रेजी भाषा और राजनीतिक विचारों का सम्मान भी किया। फर्गूसन फर्गूसन फर्ग्यूसन कॉलेज में अध्यापन कार्य करते हुए गोपाल कृष्ण गोखले समाज सुधारक महान महादेव गोविंद रानाडे के संपर्क में आए और जिन्होंने गोविंद गोखले को भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में शामिल होने के लिए प्रेरित किया। और रानाडे के शिष्य के तौर पर गोपाल कृष्ण गोखले ने अठारह सौ नवासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सदस्यता ली थी। और इनके पार्टी में प्रवेश करने से पहले ही Bal Gangadhar Tilak, Annie Besant, Lala Lajpat Rai, Dadabhai Naoroji Congress में शामिल थे। और गोखले ने अपनी विशिष्ट राजनीतिक पहचान बनाने के लिए बहुत प्रयास भी किए। स्वभाव में नरम गोखले आम जनता की आवाज़ ब्रिटिश सरकार तक पहुंचाने के लिए पत्रों और वैधानिक माध्यमों का सहारा लेते थे। अठारह सौ चौरानवे में आयरलैंड जाने के बाद गोखले एल्फ्रेड वेब से मिले और उन्हें कांग्रेस का अध्यक्ष बनने के लिए राजी भी किया। और अठारह सौ इक्यानवे से बानवे में जब अंग्रेजी सरकार द्वारा लड़कियों के विवाह की उम्र दस वर्ष से बढ़ाकर बारह वर्ष करने का बिल पास करवाने की तैयारी शुरू हुई, तब गोखले ने अंग्रेजों के इस कदम का पूरा साथ भी दिया था। अच्छे कदम थे जी। लेकिन तिलक इस बात का विरोध करने लगे, भारतीयों के आंतरिक मसले पर अंग्रेजों को दखल नहीं देना चाहिए। इस मुद्दे पर गोखले और Bal Gangadhar Tilak के बीच विवाद उत्पन्न हो गया और इस विवाद ने कांग्रेस के को दो गुटों में विभाजित कर दिया, एक नरमपंथी और दूसरा गर्मपंथी। उन्नीस सौ पाँच में गोपाल कृष्ण गोखले अपने राजनीतिक लोकप्रियता के चरम पर थे। उन्हें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष भी बनाया गया। और उसके बाद उन्होंने भारतीय शिक्षा को विस्तार देने के लिए सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की। और उन्नीस सौ बारह में गांधी जी के आमंत्रण पर गोपाल कृष्ण गोखले दक्षिण अफ्रीका गए और उसी समय गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में अंग्रेजी शासन के विरुद्ध अपना संघर्ष समाप्त किया था। और गोकुल गोखले से मिलने के उपरांत गांधी जी ने उनके उनसे भारतीय राजनीति की हालत, आम आदमी की समस्या के विषय में जानकारी ली। और जीवन के अंतिम सालों में भी गोपाल कृष्ण गोखले भारतीय स्वतंत्रता में अपनी भागीदारी निभाने के लिए सर्वेंट ऑफ इंडिया का नेतृत्व करते रहे। दिन रात काम का दबाव, नई नई परेशानियों के चलते हुए बीमार रहने लगे और 19 फरवरी 1915 को मात्र उनचास वर्ष की आयु में उनकी डेथ हो जाती है, यानी कि मृत्यु हो जाती है। अब बात आती है सर सैयद अहमद खान की। किसकी? सर सैयद अहमद खान की। तो इन सब के बारे में आप लोग याद जरूर रखा करिएगा।
सर सैयद अहमद खान की बात करें तो 17 अक्टूबर 1817 में दिल्ली में इनका जन्म होता है और 27 मार्च उन्नीस अठारह सौ अंठानवे में, 27 मार्च अठारह सौ अंठानवे में अलीगढ़ में इनकी डेथ हुई थी। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। सर सैयद का व्यक्तित्व उनकी अद्भुत दूरदर्शिता और विवेक, विवेक और धर्म, धर्मिता, संवेदनशीलता, स्वदेश भक्ति के तानों बानों से निर्मित हैं। और इस व्यक्तित्व के मूल में तत्कालिक मुस्लिम समाज की आर्थिक विपन्नता और शैक्षिक पिछड़ेपन और विवेक शून्य भावुकता के प्रति ज़्यादा पीड़ा है और वही वहीं बहुधर्मी, बहुजातीय, बहुराष्ट्रीय स्वदेश को एक राष्ट्रीय चेतना से जोड़ने और निराश से जूझने के बावजूद निरंतर जोड़ते रहने की भरपूर ललक है इनमें। और 22 वर्ष की अवस्था में पिता के डेथ होने के बाद सर सैयद अहमद खान अठारह सौ उनतालीस में कंपनी सरकार की नायब मुंशी की नौकरी अवश्य कर ली, किंतु हाथ पर हाथ धर कर उसी से गुजारा करने के लिए नहीं, अपितु मुंसिफी से संबंधित दीवानों दीवानी के कानून का पुस्तक के रूप में खुलासा प्रस्तुत करने वाली अपनी विलक्षण प्रतिभा की पहचान बनाते हुए उन्होंने अपनी इसी प्रतिभा के आधार पर मुंसिफी की प्रतियोगी परीक्षा में उल्लेखनीय सफलता प्राप्त की और 1841 में मैनपुरी में मुंसिफ नियुक्त हुए और दिल्ली के निवास काल में असा रुसनादी दीद शीर्षक पुस्तक लिखकर सैयद ने दिल्ली में की चार दो सौ बत्तीस इमारतों का शोधपरक ऐतिहासिक परिचय प्रस्तुत किया और इस पुस्तक के आधार पर उन्हें रॉयल एशियाटिक सोसाइटी लंदन का फेलो नियुक्त किया गया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति उनकी असफलता के दुष्परिणाम उन्होंने अपनी आंखों से भी देखे थे। धैर्य और सहनशीलता की मूर्ति पर सर सैयद अहमद खान ने अपनी गंभीर सूझबूझ के आधार पर ब्रिटिश सरकार की प्रतिक्रिया की चिंता किए बिना जन क्रांति के कारणों पर अठारह सौ उनसठ में असबाब बगावत हिंद शीर्षक से एक महत्वपूर्ण पुस्तक भी लिखी थी। इन पुस्तकों को भी याद रखिएगा। और उनका अंग्रेजी अनुवाद अब हिंदी में हो किसी और भाषा में हो, उसका अंग्रेजी अनुवाद भी होता रहता था। अंग्रेजी अनुवाद ब्रिटिश पार्लियामेंट को भेज दिया था। क्रांति के जोखिम भरे विषय पर कुछ लिखने वाले सैयद प्रथम भारतीय थे। सर सैयद अहमद खान जानते थे कि पंजाब से लेकर बिहार तक का क्षेत्र आधुनिक ज्ञान विज्ञान और अंग्रेजी शिक्षा में बंगाल और महाराष्ट्र की तुलना में बहुत पीछे है। उसे राजनीति से कहीं अधिक शिक्षा की आवश्यकता है और शिक्षा की जो मनुष्य में भावुकता के स्थान पर विवेक को जन्म देती है, संकीर्णता और धर्मांधता की जगह संतुलित और संवेदनशील जीवन दृष्टि प्रदान करती है और स्वदेशवासियों के प्रति दायित्व के एहसास से आत्मा का परिष्कार करती है। उन्होंने अठारह सौ चौंसठ में इसी उद्देश्य से साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना की और आधुनिक ज्ञान विज्ञान के प्रकाश को आम पढ़े लिखे शहरी शहरी पढ़े लिखे शहरी तक शहरी तक पहुंचाने का प्रयास किया और 1875 में अलीगढ़ में मदरसतुल उलूम की स्थापना की, जो दो वर्षों बाद 1877 में एम ए ओ कॉलेज के नाम से जाना गया और 1920 में जिसे विश्वविद्यालय के रूप में प्रतिष्ठित किया गया। सर सैयद के एम ए ओ कॉलेज के द्वारा सभी धर्मावलंबियों के लिए खुले हुए थे। पहले दिन से ही अरबी फारसी भाषाओं के साथ साथ संस्कृत भाषा की शिक्षा की भी व्यवस्था की इन्होंने। स्कूल के स्तर तक हिंदी के अध्ययन अध्यापन को भी अपेक्षित समझा गया। इसके लिए पंडित केदारनाथ अध्यापक नियुक्त हुए और स्कूल और कॉलेज दोनों ही स्तरों पर हिंदू अध्यापकों की नियुक्ति में कोई संकोच नहीं किया गया। कॉलेज के गणित के प्रोफेसर जादव चंद चक्रवर्ती को अखिल भारतीय स्तर पर ख्याति भी प्राप्त हुई। और आप देखेंगे 19वीं शताब्दी में सर सैयद अहमद खान इस दृष्टि से अद्वितीय हैं कि उन्होंने कभी अकेले मुसलमानों को संबोधित नहीं किया। उनके भाषणों में हिंदू मुसलमान बराबर से शरीक होते थे और उन्होंने मुसलमानों की दशा सुधारने के लिए यदि कुछ किया या करना चाहा तो अपने हिंदू मित्रों के सुझाव और सहयोग नज़रअंदाज नहीं किए। उन्होंने हिंदुओं के मन में मुसलमानों के पिछड़ेपन के प्रति गहरी सहानुभूति भी जगाई और परिणाम यह हुआ कि जहां एक और कॉलेज के लिए मुसलमानों ने चंदा दिया, वहां हिंदुओं का सहयोग भी कम नहीं मिला। यहाँ इस्लाम की विवेक सम्मत व्याख्या करने की क्रिया यह हुई कि संकीर्ण मुसलमानों ने उन्हें काफिर घोषित कर दिया। मक्के और मदीनों से उनके विरुद्ध कत्ल किए जाने के फतवे मा, मांगा लिए गए। सोच लीजिए, सर सैयद ने कांग्रेस का नेशनल होना स्वीकार नहीं किया और ह्यूम की सह पाकर बंगाली ब्राह्मणों ने उन्हें ब्रिटिश भक्ति और कट्टरपंथी तक कह दिया। और ऐसा उस समय किया गया जब सैयद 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 ने तिलक की भांति गढ़ उत्सव और शिवाजी उत्सव के ढर्रे पर मुसलमानों को किसी मुस्लिम समर्थक उत्सव के लिए प्रोत्साहन नहीं किया। चापेकर बंधुओं की तरह कोई व्यायाम मंडल नहीं बनाया और जिसके स्वजातीय सदस्यों को फौजी ड्रिल, लाठी तलवार चलाना, घुड़सवारी सिखाई जाती। सर सैयद अहमद खान मुसलमानों और हिंदुओं के विरोधात्मक स्वर को चुपचाप सहन करते रहे और इसी सहनशीलता का परिणाम है कि आज सर सैयद अहमद खान को एक युग पुरुष के रूप में हम लोग याद करते हैं। अब आप देखिए कि जिस तरह से गांधी को हिंदुओं का पक्षधर करते थे मुस्लिम, मुस्लिमों का कहते थे हिंदू नेता, कुछ हिंदू देखिए, और इसी तरह इनसे भी कह रहे हैं हिंदू मुसलमान दोनों ही उनका आदर करते हैं। और 17 अक्टूबर 1817 में दिल्ली में जन्मे इन बहुआयामी व्यक्तित्व की जीवन लीला 27 मार्च अठारह सौ अंठावन को समाप्त हो गई और किंतु उनका प्रकाश आज भी करोड़ों भारतीयों की रोशनी प्रदान करता है। ये सही बात भी है, करता है या नहीं करता है। तो ये ये आप देखें सर सैयद अहमद खान की कहानी हो जाती है।
अब हम लोग बात कर लेते हैं स्वामी दयानंद सरस्वती के बारे में। इनका जन्म आप देखेंगे कि 12 फरवरी 1824 में होता है और इनकी डेथ 23 अक्टूबर 1883 में हो जाती है। भारतीय समाज में ऐसे कई समाज सुधारक हुए जिन्होंने समाज के ढांचे को पूरी तरह बदल कर रख दिया। ऐसे ही समाज सुधारकों में से एक थे कौन? आर्य समाज के संस्थापक महान सुधारक स्वामी दयानंद सरस्वती साहब। और आप देखेंगे महर्षि स्वामी दयानंद सरस्वती आर्य समाज के प्रवक्तक और प्रमुख सुधारकवादी सन्यासी थे। और दयानंद सरस्वती ने भारतीय समाज के को पिछड़ेपन से दूर करने के लिए पुराने रीति रिवाजों को बंद करने का आह्वान किया तो किया, साथ ही उन्होंने ज्ञान से लिए संस्कृत भाषा का भी प्रयोग किया, जो जो यही दिखाता है कि वह नए और पुराने में सामंजस्य बनाकर रखते हैं। और स्वामी दयानंद सरस्वती का जन्म गुजरात के भूतपूर्व आप देखेंगे मोरबी राज्य के एक गांव में सन 1824 में हुआ था इनका। और इनका प्रारंभिक नाम आप देखेंगे मूल शंकर और पिता का नाम अंबा शंकर था। इनका प्रारंभिक नाम भी याद रखिएगा। और आप देखेंगे स्वामी दयानंद बाल्यकाल में शंकर के भक्त थे, या बड़े मेधावी और होनहार थे और ब्रह्मचर्य काल में ही ये भारोद्धार का व्रत लेकर घर से निकल पड़े थे। और गृह त्याग के बाद मथुरा में स्वामी बिरजानंद के शिष्य बनते हैं और शिक्षा प्राप्त कर गुरु की आज्ञा से धर्म सुधार हेतु पाखंड खंडनी पताका फहराई। और स्वामी जी के जीवन की कुछ अहम घटनाएं घटी जिनका उनके जीवन पर बेहद असर पड़ा। और आप देखेंगे चौदह वर्ष की अवस्था में मूर्ति पूजा के प्रति विद्रोह, जब शिव चतुर्दशी की रात में इन्होंने एक चूहे को शिव की मूर्ति पर चढ़ चढ़ते और उसे गंदा करते देखा किया तो इक्कीसवीं इक्कीस वर्ष की आयु में विवाह का अवसर उपस्थित जान घर से निकल पड़े। और घर त्यागने के पश्चात आप देखेंगे अठारह वर्ष तक इन्होंने सन्यासी का जीवन बिताया और इन्होंने बहुत से स्थानों के भ्रमण करते हुए कतिपय आचार्यों से शिक्षा प्राप्त की, बहुत सारे आचार्यों से, गुरु कह लीजिए आप लोग। इस तरह बचपन से ही दयानंद सरस्वती ने अध्यात्म की तरफ रूढ़ मोड़ रखा था और धर्म सुधार में अग्नि रहे दयानंद सरस्वती ने 1875 में बंबई में आर्य समाज की स्थापना की और वेदों का प्रचार करने के लिए उन्होंने पूरे देश का दौरा करके पंडित और विद्वानों को वेदों की महत्ता के बारे में समझाया। और स्वामी जी ने स्वामी जी ने धर्म परिवर्तन कर चुके लोगों को, जो धर्म परिवर्तन कर चुके थे आप देखिए, उन लोगों को पुनः पुनः आप देखिए कि हिंदू बनाने की प्रेरणा देकर शुद्धि आंदोलन चलाया और सन अठारह सौ छियासी में लाहौर में स्वामी दयानंद के अनुयायी लाला हंसराज ने दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज की स्थापना की थी और हिंदू समाज को इससे नई चेतना मिली और अनेक संस्कारगत कुरीतियों से छुटकारा मिला। और स्वामी जी के एक ईश्वरवाद में विश्वास करते थे, एक ईश्वर में। उन्होंने जातिवाद, बाल विवाह का विरोध भी किया, नारी शिक्षा और विधवा विवाह को प्रोत्साहित किया उन्होंने। और उनका कहना था कि किसी भी आ हिंदू को हिंदू धर्म में लिया जा सकता है और इससे क्या होगा कि हिंदुओं का धर्म परिवर्तन रुक जाएगा। और समाज सुधारक होने के साथ ही Dayanand Saraswati जी ने अंग्रेजी के खिलाफ भी कई अभियान चलाए। भारत भारतीयों का है और यह अंग्रेजों के अत्याचारी शासन से तंग आ चुके भारत में कहने का साहस भी सिर्फ दयानंद में ही था। और फिर उन्होंने अपने प्रवचनों के माध्यम से भारतवासियों को राष्ट्रीयता का उपदेश भी दिया और भारतीयों को देश पर मर मिटने के लिए भी उन्होंने प्रेरित किया। और उनके इस तीखे उत्तर से आप देखें तिलमिलाई अंग्रेजी सरकार ने उन्हें समाप्त करने के लिए तरह तरह के षड्यंत्र भी रचे। स्वामी जी का देहांत सन अठारह सौ तिरासी को दीपावली के दिन में संध्या के समय हुआ था, शाम के। और आप देखेंगे स्वामी Dayanand Saraswati ने अपने विचारों के प्रचार के लिए हिंदी भाषा को अपनाया। उनकी सभी रचनाएं और सर्वाधिक महत्वपूर्ण ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश मूल रूप से हिंदी भाषा में लिखा गया। और उनका कहना था कि मेरी आंखें, आंख तो उस दिन दिन को देखने के लिए तरस रही हैं जब कश्मीर से कन्याकुमारी तक सब भारतीय एक भाषा में बोलने और समझने लग जाएंगे। स्वामी जी की धार्मिक संकीर्णता और पाखंड के विरोधी थे स्वामी जी, लेकिन उनकी आप देखिए एक इच्छा पूरी आज तक नहीं हो सकी है। आज भी आप देखिए हिंदी को राष्ट्र बसाने, राष्ट्रभाषा बनाने की बात होती है तो कई लोग इसका विरोध भी करने लगते हैं। अब बात करते हैं Rabindranath Tagore की। और Rabindranath Tagore के बारे में अगर हम लोग बात करें तो इनका जन्म कब होता है? किनका? Rabindranath Tagore साहब का। एक कवि भी थे और 7 मई 1861 से इनका जन्म होता है कोलकाता में और 7 अगस्त 1941 में इनकी डेथ होती है। ठीक है, Rabindranath Tagore को गुरुदेव के नाम से भी आप लोग जानते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस इसीलिए कह रहा हूँ कि वन डे एग्जाम में कई बार आप देखते हैं कि पूछ लेता है कि गुरुदेव के नाम से किसे जाना जाता था? Rabindranath Tagore को। वे विश्वविख्यात कवि, साहित्यकार और दार्शनिक और भारतीय साहित्य के एकमात्र नोबेल पुरस्कार विजेता थे। और सबसे पहले आप देखिए इन्हें ही नोबेल पुरस्कार मिला था, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और वह बांग्ला साहित्य के माध्यम से भारतीय सांस्कृतिक चेतना में नई जान फूंकने वाले योग दृष्टा थे और वे एशिया के प्रथम नोबेल पुरस्कार सम्मानित व्यक्ति और वे एकमात्र कवि हैं जिनकी दो रचनाएं दो देशों का राष्ट्रगान बनी, भारत का राष्ट्रगान जनगणमन और बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान आप देखेंगे अमार सोनार बंगला, और गुरुदेव की ही रचनाएं थी। और आप सभी जानते हैं बंगला हमारा पड़ोसी भी है बांग्लादेश। Rabindranath Tagore का जन्म देवेंद्र नाथ टैगोर और शारदा देवी के संतान के रूप में 7 मई 1861 को कोलकाता की जोड़ा साको ठाकुरवाड़ी में हुआ था। और उनकी स्कूल की पढ़ाई प्रतिष्ठित सेंट जेम्बियर जेवियर जेवियर स्कूल में हुई। टैगोर ने बैरिस्टर बनने की चाहत में 1871 में इंग्लैंड के ब्रिजटाउन में पब्लिक स्कूल में नाम दर्ज कराया। उन्होंने लंदन कॉलेज से कानून का अध्ययन किया, लेकिन 1880 में बिना डिग्री हासिल किए ही वापस आ गए। और 1883 में मृणालिनी देवी के साथ इनका विवाह हो जाता है। और बचपन से ही अपनी उनकी कविताएं, छंद और भाषा में अद्भुत प्रतिभा का आभास लोगों को मिलने लगा था। उन्होंने पहली कविता 8 साल की उम्र में लिखी थी और 1877 में केवल 16 साल की उम्र में उनकी लघु कथा प्रकाशित हुई। और आप देखें भारतीय सांस्कृतिक चेतना में नई जांच फूं, जान फूंकने वाले योग दृष्टा टैगोर के सृजन संसार में गीतांजलि हो गया, ये आप देखिए, इसीलिए तो नोबेल पुरस्कार मिला था इसके लिए ही। और पूर्वी प्रवाहिनी, शिशु भोलानाथ, महुआ, वनवाणी, परिशेष, पुनश्च और वीथिका, शेषलेखा, चौखेर वाली वाली कनिका, निवेदय, मायर खेला और क्षणिका आदि इनकी शामिल है। देश और विदेश के साहि के सारे साहित्य, दर्शन और संस्कृति आदि उन्होंने आहरण करके अपने अंदर सिमट लिए थे। और ब्राह्मण धर्म के होने के कारण अपनी रचनाओं व कर्म के द्वारा उन्होंने सनातन धर्म को भी आगे बढ़ाया। और मनुष्य और ईश्वर के बीच जो चिरस्थायी संपर्क है उसकी रचनाओं उनकी रचनाओं के अंदर वह अलग अलग रूपों में उभरा उभर आता है। साहित्य की शायद ही ऐसी कोई शाखा है जिसमें उनकी रचना ना हो। कविता, गान, कथा, उपन्यास, नाटक, प्रबंध, शिल्पकला सभी विधाओं में उन्होंने रचना की है। और उन्होंने कुछ पुस्तकों का अंग्रेजी में अनुवाद भी किया है। अंग्रेजी अनुवाद के बाद उनकी प्रतिभा प्रतिभा पूरे विश्व में आप देखेंगे फैली। उनकी रचना, लोकप्रिय रचना गीतांजलि लोगों को इतना पसंद आई कि इसे जर्मन, फ्रेंच, जापानी, रूसी आदि विश्व की सभी प्रमुख भाषाओं में अनुवाद किया गया था। और जिसमें आप देखेंगे टैगोर का नाम दुनिया के कोने कोने में फैल गया था। और Rabindranath Tagore ने अपनी कहानियों में साधारण महिमा का बखान किया। उनकी कहानियों में का, काबुली वाला, मास्टर साहब, पोस्ट मास्टर आप आज भी लोकप्रिय कहानियां हैं और लगातार चर्चा का विषय बनी रही। और उनके लिए समाज और समाज में रह रही महिलाओं का स्थान और नारी जीवन की विशेषताएं गंभीर चिंतन के विषय थे।
और इस विषय में भी उन्होंने गहरी अंतर्दृष्टि का परिचय दिया। रविन्द्रनाथ की रचनाओं में स्वतंत्रता आंदोलन और उस समय के समाज की झलक साफ तौर पर देखी जा सकती है। उन्होंने विश्व के सबसे बड़े नरसंहार में से एक 1919 में हुए जलियांवाला कांड की घोर निंदा भी की थी और इसके विरोध में उन्होंने ब्रिटिश प्रशासन द्वारा दिए गए सर की उपाधि भी वापस कर दी थी। आज़ादी का सपना ऐसे भयावह घटना के बाद भी पस्त नहीं हुआ और इस घटना के बाद आज़ादी हासिल करने की इच्छा और जोर से उफन पड़ी थी। और आप देखें, टैगोर को बचपन से ही प्रकृति का सान्निध्य बहुत भाता था। वह हमेशा सोचा करते थे कि प्रकृति के सानिध्य में ही विद्यार्थियों को अध्या अध्ययन करना चाहिए और इस इसी सोच को मूर्त रूप देने के लिए 1901 में सियालदह छोड़कर आश्रम की स्थापना करने के लिए शांति निकेतन जा पहुंचे। यानी कि आप देखिए, एकांत में भरोसा करते थे। क्या एकांत में भरोसा करते थे और याद भी रहता है, पढ़, पढ़ मन भी लगता है। और इस तरह से आप देखेंगे कि प्रकृति के सान्निध्य में पेड़ों, बगीचों और एक लाइब्रेरी के साथ टैगोर ने शांति निकेतन की स्थापना की। और टैगोर ने करीब 2230 गीतों की रचना की। रविंद्र संगीत बांग्ला संस्कृति का अभिन्न हिस्सा है। टैगोर के संगीत को उनके साहित्य से अलग नहीं किया जा सकता है। उनकी अधिकतर रचनाएं तो अब उनके गीतों में शामिल हो चुकी हैं। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की ठुमरी शैली से प्रभावित एक गीत मानवीय भावनाओं से के अलग अलग रंग प्रस्तुत करते हैं। और 16 अक्टूबर 1905 को Rabindranath Tagore के नेतृत्व में कोलकाता में मनाया गया रक्षाबंधन उत्सव से बंग भंग आंदोलन, जो बंगाल विभाजन हुआ था ना, आंदोलन का आरंभ हुआ था। इसी आंदोलन ने भारत में स्वदेशी आंदोलन का सूत्रपात भी किया था। गुरुदेव ने जीवन के अंतिम दिनों में चित्त बनाना शुरू किया और इसमें युग का संशय, मोह, क्ला, क्लांति, निराशा के स्वर प्रकट हुए। मनुष्य और ईश्वर के बीच जो चिरस्थायी संपर्क है, उनकी रचनाओं में वह अलग अलग रूपों में उभर कर सामने आया। टैगोर और महात्मा गांधी के बीच राष्ट्रीयता और मानवता को लेकर हमेशा वैचारिक मतभेद रहा है। जहाँ गांधी जहाँ गांधी जी पहले पायदान पर राष्ट्रवाद को रखते थे, वहीं टैगोर मानवता को राष्ट्रवाद से अधिक महत्व देते थे। लेकिन दोनों एक दूसरे का बहुत अधिक सम्मान करते थे। यानी कि मतभेद अलग बात है देखिए, और सम्मान अलग बात है। टैगोर ने गांधी जी को महात्मा का विश्लेषण दिया और इस समय तक एक समय था कि जब शांति निकेतन आर्थिक कमी से जूझ रहा था और गुरुदेव गुरुदेव देश भर में नाटकों का मंचन करके धन संग्रह कर रहे थे। उस वक्त गांधी जी ने टैगोर को साठ हजार रुपये के अनुदान का चेक भी दिया था और गुरुदेव ने बाद के दिनों में चित्र भी बनाए बनाने लगे थे। और रविंद्रनाथ ने अमेरिका, ब्रिटेन, जापान, चीन और सहित दर्जनों देशों की यात्राएं की थी। सात अगस्त 1941 को देश की इस महान विभूति का देहावसान हो गया था, यानी कि इनकी मृत्यु हो गई थी, डेथ डेथ हो गई थी। अब बात आती है भीमराव अंबेडकर साहब की।
संविधान का पिता भी आप लोग इन्हें कहते हैं, आप सभी जानते होंगे क्यों कहते हैं आप लोग। और आप देखिए 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को इनका जन्म होता है डॉक्टर अंबेडकर नगर में, और 6 दिसंबर 1956 में इनकी डेथ हो जाती है। ठीक है, तो आप देखेंगे, क्या देखेंगे, भारत को संविधान देने वाले महान नेता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को मध्य प्रदेश के एक छोटे से गांव में हुआ था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पिता का नाम रामजी मालोजी सकपाल और माता का नाम भीमा बाई था। और भीमराव अंबेडकर का जन्म महार जाति में हुआ था, जिसे उस समय अछूत और निम्न वर्ण वर्ग माना जाता था। बचपन से ही डॉक्टर अंबेडकर ने सामाजिक भेदभाव के दंश को झेला था। स्कूल से ही आप देखें, अंबेडकर के पूर्वज लंबे समय से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना में कार्यरत थे और उनके पिता ब्रिटिश भारतीय सेना की मऊ छावनी में सेवा देते थे। और आप देखिए अंतिम दिनों में इन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया था। अब आप देखिए इनके पास तो ये चाहते अगर पैसे के लिए, इन्होंने पैसे के लिए तो बौद्ध धर्म अपनाया नहीं होगा, क्योंकि आप समझते हैं कि अगर इन्हें पैसे ही कमाने का कुछ अगर इस तरह का उद्देश्य होता तो आप देखिए बहुत कुछ किया जा सकता था। और एक आप देखिए कि हमारे देश के कानून मंत्री हों, इतने बड़ी पावरफुल हस्ती हो, उसे पैसे की मुझे नहीं लगता है कि चाहत होगी। लेकिन आप देखिए कि धर्म में बुराइयों के कारण उन्होंने ये धर्म अपनाया था। डॉक्टर अंबेडकर एक राजनीतिक नेता और सामाजिक पुनरुत्थानवादी होने के साथ साथ भारतीय संविधान के मुख्य वास्तुकार भी थे। अंबेडकर जन्म अंबेडकर का जन्म एक गरीब आसपास छुआछूत जिसे मानते थे उस समय परिवार में हुआ था। अंबेडकर ने सारा जीवन हिंदू धर्म की भेदभाव मूलक वर्ण व्यवस्था और भारतीय समाज में सर्वव्याप्त जाति व्यवस्था के विरुद्ध संघर्ष में बिताया। यह एक सुखद सहयोग ही कहा जा सकता है कि अनेकों सामाजिक और वित्तीय बाधाओं होने के बावजूद भी अंबेडकर ने कॉलेज की उच्च शिक्षा प्राप्त की है। आज की हालत अलग है। आप देखिए कि अगर कोई एस टी एस सी में भी अगर कोई छात्र अगर अच्छी पोजीशन पर पहुंच जाता है तो आप देखते हैं कि वो देश ही छोड़ देता है, वो अपने समाज को ही छोड़ देता है। लेकिन भीमराव अंबेडकर साहब ने ऐसा नहीं किया। आप देखिए इतने पढ़े लिखे होने के बाद भी वो अपने ही भारत में आए और आप देखिए अपने लोगों के लिए लड़े, महिलाओं के लिए लड़े। और आज आप देखिए कि इतना आज़ादी मिलने के बाद भी आज तो हमारे पास स्वतंत्र सरकार है, हमारे पास अधिकार है, मौलिक अधिकार हैं। संविधान के बाद तीन में आप लोग पढ़ते होंगे, स्वतंत्र न्यायपालिका है, लेकिन फिर भी आप लोगों को कई ऐसी घटनाएं देखने को मिल जाएंगी जिसमें छुआछूत सा, साफ दिखता है। अंबेडकर ने कानून की उपाधि प्राप्त करने के साथ ही विधि, अर्थशास्त्र और राजनीति विज्ञान में अपने अध्ययन और अनुसंधान के कारण कोलंबिया विश्वविद्यालय, लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से कई डॉक्टरेट डिग्रियां भी अर्जित की हुई है। सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे थे। अंबेडकर वापस अपने देश एक प्रसिद्ध विद्वान के रूप में लौट आए थे और इसके बाद कुछ साल तक उन्होंने वकालत का अभ्यास किया। इसके बाद उन्होंने अध्यापन का कार्य किया और दलित स्थितियों के संदर्भ में पत्रिका प्रकाशन की और जिसके द्वारा उन्होंने भारतीय अस्पृश्यों यानी कि छुआछूतों के राजनीतिक अधिकारों और राजनीतिक स्वतंत्रता की वकालत की, जिन्हें अछूत मानते थे ना, उन्हीं की बात की इन्होंने।
छुआछूत छुआछूत के विरुद्ध संघर्ष के तहत उन्होंने भारत सरकार अधिनियम 1919 को तैयार करी साउथ बोरो समिति के समक्ष दलितों और अन्य धार्मिक समुदायों के लिए पृथक निर्वाचिका और आरक्षण देने की वकालत की। देखिए, आरक्षण यहाँ से शुरू हो जाता है बात होना। 1930 में बंबई में उन्होंने साप्ताहिक मूक नायक के प्रकाशन की शुरुआत की और यह प्रकाशन जल्द ही पाठकों में लोकप्रिय हो गया और तब अंबेडकर ने इसका इस्तेमाल रूढ़िवादी हिंदू राजनेताओं व जातीय भेदभाव से लड़ने के प्रति भारतीय राजनीतिक समुदायों की अनिच्छा की आलोचना करने के लिए किया और उनके दलित वर्ग के एक सम्मेलन के दौरान दिए गए भाषण ने कोल्हापुर राज्य के स्थानीय शासक साहू चतुर्थ को बहुत प्रभावित किया था और अंबेडकर ने बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना भी की थी। इन संगठनों को जरूर याद रखा करिएगा जिनसे जुड़े होते हैं। बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना अंबेडकर साहब ने की थी और जिसका उद्देश्य दलित वर्गों में शिक्षा का प्रसार और उनके सामाजिक आर्थिक उत्थान के लिए काम करना था। सन 1926 में वो बम्बई विधान परिषद के मनोनीत सदस्य बन गए थे और सन 1927 में डॉक्टर अंबेडकर ने छुआछूत के खिलाफ एक व्यापक आंदोलन शुरू करने का फैसला किया था। उन्होंने सार्वजनिक आंदोलनों, जुलूसों के द्वारा पेयजल के सार्वजनिक संसाधन समाज के सभी लोगों के लिए खुलवाने के साथ ही अछूतों को हिंदू मंदिरों में प्रवेश करने का अधिकार दिलाने के लिए भी उन्होंने संघर्ष किया था। 1927 में उन्होंने अपनी दूसरी पत्रिका बहिष्कृत भारत की शुरुआत उन्हें बॉम्बे प्रेसिडेंसी समिति में साइमन आयोग 1928 में काम करने के लिए नियुक्त किया गया था और इस आयोग के विरोध में भारत भर में विरोध प्रदर्शन हुए, जबकि इसकी रिपोर्ट को ज़्यादातर भारतीयों को द्वारा नज़रअंदाज कर दिया गया था। डॉक्टर अंबेडकर ने अलग से भविष्य के संवैधानिक सुधारों के लिए सिफारिशें भी लिखी थी। तो ऐसे थे बाबा साहब भीमराव अंबेडकर साहब, समझ रहे हैं आप लोग। इनके नाम पर आज भी आप देखिए कई राजनीतिक पार्टियां वोट बैंक बटोरती रहती हैं, लेकिन उनके जैसा काम नहीं करती हैं। अंबेडकर ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और उन उसके नेता मोहनदास गांधी की आलोचना की और उन्होंने उस पर उन पर अस्पृश्य समुदाय को एक करुणा की वस्तु के रूप में प्रस्तुत करने का आरोप भी लगाया। अंबेडकर ब्रिटिश शासन की विफलताओं से भी असंतुष्ट थे और उन्होंने अस्पृश्य समुदाय के लिए एक ऐसी अलग राजनीतिक पहचान की वकालत की जिसमें कांग्रेस और ब्रिटिश दोनों का ही कोई दखल ना हो। और उनके अनुसार एक शोषित वर्ग की सुरक्षा उनके सर, उसके सरकार और कांग्रेस दोनों से स्वतंत्र होने में है। और अंबेडकर ने कांग्रेस और गांधी द्वारा चलाए गए नमक सत्याग्रह की आलोचना भी की थी इन्होंने। और आप देखें अंबेडकर की आलोचनाओं और उनके राजनीतिक काम ने उनको रूढ़िवादी हिंदुओं के साथ ही कांग्रेस के कई नेताओं में भी बहुत अलोकप्रिय बना दिया था। और यह वह नेता थे जो पहले छुआछूत की निंदा करते थे और इसके उन्मूलन के लिए जिन्होंने देश भर में काम भी किया था। और अंबेडकर की अस्पृश्य समुदाय में बढ़ती लोकप्रियता और जन समर्थन के चलते उनको 1931 में लंदन में दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया गया था और यहाँ उनकी अछूतों को पृथक निर्वाचिका देने के मुद्दे पर तीखी बहस भी हुई थी। और 1932 में जब ब्रिटिश ने ब्रिटिशों ने अंबेडकर के साथ सहमति व्यक्त करते हुए अछूतों को पृथक निर्वाचिका देने की घोषणा की, तब गांधी ने इसके विरोध में पुणे की यरवदा जेल सेंट्रल जेल में आमरण अनशन शुरू किया था। और गांधी जी के अनशन को देखकर देख देश भर की जनता ने घोर समर्थन भी दिया था। और अंबेडकर ने अपने पृथक निर्वाचिका की मांग वापस ले ली थी और इसके एवज में अछूतों को सीटों के आरक्षण, मंदिरों में प्रवेश, पूजा के अधिकार और छुआछूत खत्म करने की बात स्वीकार कर ली थी। और आप देखिए अंबेडकर द्वारा तैयार किया गया संविधान पाठ में संवैधानिक गारंटी के साथ नागरिकों को एक व्यापक श्रेणी की नागरिक स्वतंत्रताएं सुरक्षा प्रदान की गई, जिसमें धार्मिक स्वतंत्रता, अस्पृश्यता का अंत, सभी प्रकार के भेदभाव को गैरकानूनी करार दिया गया। अंबेडकर ने महिलाओं के लिए व्यापक आर्थिक और सामाजिक अधिकारों की वकालत की है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लोगों के लिए सिविल सेवाओं, स्कूलों, कॉलेजों की नौकरियों में आरक्षण प्रणाली शुरू करने के लिए सभा का समर्थन भी की, हासिल किया। और सन 1950 के दशक में अंबेडकर बौद्ध धर्म के प्रति आकर्षित हुए और बौद्ध भिक्षुओं, विद्वानों के एक सम्मेलन में भाग लेने के लिए श्रीलंका तब सिलोन में गए। और 1955 में उन्होंने भारतीय बौद्ध महासभा या बौद्ध सोसाइटी ऑफ इंडिया की स्थापना की और उन्होंने अंतिम लेख the Buddha and his Dhamma को 1956 में पूरा किया। और 14 अक्टूबर 1956 को नागपुर में अंबेडकर ने खुद उनके समर्थकों के एक औपचारिक सार्वजनिक समारोह का आयोजन किया। और अंबेडकर ने एक बौद्ध भिक्षु से पारंपरिक तरीके से बौद्ध तरीके से बौद्ध धर्म ग्रहण किया। और अंबेडकर ने 1948 से मधुमेह से पीड़ित थे और 6 दिसंबर 1956 को अंबेडकर की दिल्ली में उनके घर में मृत्यु हो जाती है। तो याद रखिए, ये जो आप देखेंगे आधुनिक भारत में चर्चित कुछ महत्वपूर्ण व्यक्ति थे, उनके बारे में हम लोगों ने एक ओवरव्यू ले लिया है। और वैसे तो आप देखते हैं कि बहुत सारे हैं लोग हैं, सभी के बात बारे में बात कर पाना बड़ा मुश्किल रहता है, लेकिन इनसे क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं, इसलिए इनके बारे में हम लोगों ने बात कर ली है। अब हम लोग स्वतंत्रता स्वतंत्र आपका आधुनिक भारत में चर्चित व्यक्ति ये चैप्टर खत्म हो गया है। इससे जुड़े हुए कुछ सवाल हो, आपके सुझाव हो तो आप लोग दे, देख लीजिएगा। अगली क्लास में स्वतंत्रोत्तर युग 1947 से 1964 के बीच जो भी हुआ है उस पर बात करेंगे हम लोग, ठीक है।